जी नमस्कार दोस्तों, good evening to all of you. भाई कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप सब बिल्कुल दुरुस्त, शानदार, जबरदस्त होंगे, बेहतरीन होंगे। और जैसे जैसे देखा जाए तो साल खत्म हो रहा है, ठंड भी अपना पूरा का पूरा है ना, ठंड भी अपने असली अवतार में आ रही है। कड़ाके की ठंड पड़ना शुरू हो गई है उत्तर भारत में पूरे, है ना। उत्तर भारत के अपने जितने भी राज्य हैं अपना, है ना, दिल्ली, राजस्थान, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, बिहार, तो इन सब जगहों पे कड़ाके की ठंड पड़ना शुरू हो गई है। तो आपके उत्साह में भी वो थोड़ा सा कमी मुझे देखने को मिल रही है और इसलिए बोल रहे हैं, चाहे क्योंकि अभी इंग्लिश की क्लास हो चाहे रीजनिंग की क्लास, जिस तरीके से अभी दो दिन पहले शुरुआत हुई उस उत्साह में मुझे कमी दिख रही है। तो वजह क्या है अब ईश्वर जाने, लेकिन एक ये भी हो सकता है कि एग्जाम धीरे धीरे और नज़दीक आ जा रहा, आने मतलब एग्जाम धीरे धीरे और नज़दीक आ रहा है, तो जो गर्मी अंदर होनी चाहिए वो कहीं ना कहीं देखा जाए तो मौसम की वजह से, जो अभी फिलहाल मौसम चल रहा है उसकी वजह से थोड़ा वो गर्मी शांत होती दिख रही है। बहरहाल आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है इस खास सेशन में, जहां पे हम लोग SBI clerk के बचे हुए चार से पांच या छह दिन कह सकते हैं, इन बचे हुए दिनों में अपना पुरजोर प्रदर्शन, पूरी ताकत लगाने की कोशिश कर रहे हैं। इनमें आप इस सेशन में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। एक बच्चे का कमेंट आया, कमेंट क्या मतलब मैसेज आया है ना, कमेंट तो मतलब वीडियो के नीचे आप करते हो। एक मैसेज आया कि गुरुजी हम उतने ही टाइम में रीजनिंग के ज़्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लेते हैं लेकिन मैथ में कम अटेम्प्ट कर पाते हैं, ऐसा मेरे साथ क्यों होता है? तो मैंने उसको ये समझाया, वही हम आपको बता रहे हैं। अगर किसी बच्चे के मन में, भाई एक दो बच्चों का मैसेज, एक बच्चे का मैसेज आया, बाकी कई बच्चों ने ऐसे क्वेरी की थी मुझसे, तो जो मैंने उस बच्चे को समझाया वो मैंने कहा कि बेटा आपकी गलती नहीं है, दरअसल बात ये है कि जैसे आप मान लीजिए कि एक सिटिंग अरेंजमेंट सॉल्व करते हो, उसको हम मैथ के केसलेट से कंपेयर करें, तो एक सिटिंग अरेंजमेंट को ब्रेक करने में मान लो डेढ़ से दो मिनट लगा, और ऐसे ही आप एक केसलेट को ब्रेक करने में डेढ़ से दो मिनट लगा ले लगा रहे हो मान लो, ठीक है, तो यहाँ पे तो बराबर ही टाइम आ गया। लेकिन फिर आगे के जो पांच सवाल होते हैं उन पांच सवालों में फिर होता क्या है कि जैसे अब मान लो कि सिटिंग अरेंजमेंट कर रहे हो तो उसमें आपसे पूछा जाता है पांच सवालों में बताइए पी के बगल में कौन बैठा है, आप कहते हो क्यू बैठा है, अगर आपने सॉल्व कर लिया। कहा जाता है बताइए क्यू के तीसरे दाएं से तीसरे कौन बैठा है, तो आप कहते हो गुरुजी एस बैठा है। तो यहां पे आपको सेकंड्स लगते हैं। लेकिन जब मैथ में एक केसलेट ब्रेक करते हो तो आगे के जो पांच सवाल होते हैं उसमें कहा जाता है बताइए कि दो हज़ार सत्रह में कंपनी ए और बी की प्रोडक्शन जो है वो कंपनी सी की टोटल प्रोडक्शन से कितने परसेंट ज्यादा है, तो उसको कैलकुलेट करने में थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम लग जाता है। तो घबराने वाली बात नहीं है, अगर आप उतने ही टाइम में रीजनिंग के ज्यादा सॉल्व कर पा रहे हो, मैथ के कम सॉल्व कर पा रहे हो, तो घबराने की बिल्कुल बात नहीं है। थोड़ी बहुत कैलकुलेशन करनी पड़ती है, और कैलकुलेशन में अगर मान लीजिए हाथ तंग है, अगर कैलकुलेशन में हाथ तंग है तो हो सकता है थोड़ा ज्यादा टाइम लग जाए, बस इतनी सी बात है, है ना। तो चलिए साथियों शुरुआत करते हैं, और जिस अंदाज में कल हम लोगों ने सेशन किया था वही अंदाज आज भी, आज भी बरकरार रहेगा, यानी कि आपको पूरे के पूरे 55 सवाल आज भी देखने को मिलेंगे। एक बार सरसरी निगाह डालते हैं आज के क्वेश्चन में क्या-क्या रखा गया है। तो आज के सेशन में 15 सिंप्लीफिकेशन है, 5 मिसिंग है, 5 रॉन्ग है, 10 डीआई है जिसमें एक चार्ट होगा, एक केसलेट होगी, 10 अर्थमेटिक है, क्वाड्रेटिक के 5 है, डेटा सफिशिएंसी है, क्यू वन क्यू टू है। एग्जाम के टाइम पे कोई ये ना बोले देखो एसबीआई है धप्पा मारता है, इसमें कोई दो राय नहीं है ना। जैसे एसबीआई का अगर पिछले sbi clerk की बात कर रहे हैं हम, देखो पीओ हो तो अलग विषय है, एकमात्र ऑर्गेनाइजेशन जो आपके वर्किंग डे में एग्जाम कंडक्ट करवाती है। पहले तालियां होनी चाहिए इस एग्जाम एग्जाम कंडक्टिंग जो बॉडी एग्जाम कंडक्ट करवाती है, एकमात्र ऐसी बॉडी है जो आपको वर्किंग डे में एग्जाम कंडक्ट करवा देती है, है ना। बाकी जितने भी गवर्नमेंट एग्जाम होते हैं कंपटीशन वाले, वो सारे के सारे सैटरडे संडे में होते हैं, लेकिन ये एसबीआई मतलब बैंक में भी सारे सैटरडे संडे होते हैं, एसएससी में भी सैटरडे संडे, संडे भी, और रेलवे भी वही होता है। लेकिन एकमात्र ऐसी बॉडी है जो आपके वर्किंग डे, पता लगा कि एसबीआई पीओ मेंस कब है, पता लगा बृहस्पतिवार को है, है ना। तो ऐसा टाइप का एसबीआई है। और अपने इसका अच्छा sbi clerk की बात करें, है ना, sbi clerk की बात करें तो इनका भी कोई बहुत अनुमान, मतलब sbi clerk की बात करें तो क्या है कि केसलेट वगैरह हम प्रीलिम्स में एक्सपेक्ट नहीं करते हैं, केसलेट वगैरह प्रीलिम्स में एक्सपेक्ट नहीं करते। लेकिन ऐसा है sbi Clerk 2021 में केसलेट डाल दिया, अभी 2021 में क्या क्यू वन क्यू टू डाल दिया, तो वो अदने छात्र, मतलब अदना सा बालक होता है ना, नन्हा सा बालक, जो क्लर्क प्री को खाली इतना मान के चलता है गुरुजी मतलब मुझे सिंप्लीफिकेशन आता है, क्या मैं बैंक ऑफिसर बन जाऊंगा? हम कहते हैं हाँ तुम बन जाओगे। तो वो ऐसी मेंटेलिटी के साथ जो बच्चे मैदान में उतरे ना, तो बताया गुरुजी क्यू वन क्यू टू आया, आ गया था। तो पड़ोसी कह रहा है आए क्यू वन क्यू टू, ये क्या होता है मैथ में, हम तो जानते थे खाली सिंप्लीफिकेशन आता है। तो उसने बताया क्यू वन क्यू टू आ गया था यार। तो फिर एक और मास्टर साहब थे, वो कह रहे क्यू वन क्यू टू बेटा दवा का नाम होता है, है ना, क्यू वन क्यू टू आ गया था। तो धप्पा मारने में तैयार है। तो फिलहाल आखिरी 7 पेपर में मेरा पूरा प्रयास ये है कि आपको कोई भी चीज छोड़ी ना जाए, तो आपके सामने हर एक चीज रखने का पूरा प्रयास है। आइए शुरुआत करते हैं। एक बार आप सभी से गुजारिश कि एक बार सब लोग भाई लाइक वाइक ठोक के, हाँ लाइक वाइक ठोक करके, मतलब एकदम बड़े उत्साह के साथ, देखो जैसे जैसे टाइम नजदीक आएगा आपको पता है सेशन बहुत मजेदार होना हो, होने होना शुरू हो जाएगा, है ना। हंसी मजाक के साथ हम मैथ पढ़ेंगे, कोई प्रेशर नहीं, क्योंकि 24 घंटे में 22 घंटे तुम प्रेशर में रहते हो, झूठ ना बोलना। 24 घंटे 22 घंटे तुम प्रेशर में रहते हो। आखिरी के जो दो घंटे हैं ना, अभी अभी ये जो दो घंटे चलेंगे, ये दो घंटे थोड़ा हंसी मजाक के साथ, मौज मस्ती के साथ हम मैथ पढ़ेंगे। शुरुआत करते हैं। आपके सामने जो पहला पांच सवाल होगा वो दो मिनट का टाइम देंगे, दो मिनट ज्यादा हो जाएगा, डेढ़ मिनट में चटका दोगे। क्वाड्रेटिक के पांच सवाल डेढ़ मिनट के अंदर, अंदर चटकाने हैं, तीस तीस सेकंड अगर लेके चलोगे तो पांचों हो जाएंगे। बस ऑप्शन ऐसा देना जैसे कि ऑप्शन चूंकि एक दो तीन चार पांच में होंगे, अगर आप A B C D E उसी टाइप में ले तो ऐसे ऑप्शन देना पांचों क्वेश्चन के डायरेक्ट, ठीक है, जैसे कल आपने किया था। शुरुआत करते हैं, पांचों सवाल आपके सामने। पहले क्वेश्चन का आंसर मत बताओ बेटा, पहले पांचों सॉल्व कर लो, दो मिनट का टाइम दिया है मैंने, पांचों सॉल्व कर लो। एक क्वेश्चन का आंसर ना बताएं मेरे अल्लाह, है ना, पांचों का आंसर बताएं। पहला वाला दिख गया, देखो पहला वाला आंसर दिख रहा है ना, तो इसी वजह खुश हो के बच्चे, है ना। पांचों आंसर एक साथ बताएं। विकास कुमार ने सबसे पहले बताया भाई E B E A B, कुछ लोगों ने ट्रिपल ई बी डी बताया, ट्रिपल ई बी डी, कुछ लोगों ने double E D B D बताया है। भाई एक बार कंफर्म कर लो ताकि हम मैच कराएं। Triple E B D, double E B D, पांचों हो जाने चाहिए अब तक तो, <clears throat> है ना। Double E D B E. चलो तो अभी फिलहाल हम आपका आंसर लिख देते हैं, double E D B E, D B E, ठीक है, ट्रिपल ई डी बी ई। तो ये बच्चों ने आंसर बताए हैं। एक बार हम इनकी नंबरिंग करते हैं तो पांच, पांच, चार और फिर दो और फिर पांच। तो ये बहुत सारे बच्चों ने आंसर बताया। एक बार चेक करते हैं, एक बार हम देखेंगे कि आ, कितना टाइम वैसे लगना चाहिए इसको, लेकिन मुझे क्या है कि मुझे तो बोलना पड़ता है ना, ये वाली समस्या मेरी आदत पड़ चुकी है बोर्ड पे खड़े होना बोलने वाली। फिलहाल एक बार कोशिश करते हैं, देखते हैं कितना <clears throat> वैसे लग जाएगा। तो फिलहाल नेगेटिव नेगेटिव रिजल्ट पहला सही रहा आपका, पहले वाले तो ई ही आ चुका है। एक सेकंड, हाँ पहले वाले कहाँ लिखेंगे हम, चलो टाइमर अपने लिए नहीं चलाते, ऐसे देख लेते हैं। ये सही रहा, ठीक है। आगे इस पॉजिटिव पॉजिटिव का मतलब नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव पॉजिटिव मतलब नेगेटिव नेगेटिव, ठीक है जी। दो बीस हो गया और बीस से हमें इक्कीस चाहिए, इसका मतलब क्या कह सकते हैं, बीस और एक हो गया, ठीक है जी। बयालीस, बयालीस से हमें तेरह चाहिए, सात और छह हो गया, ठीक है। अभी दो और तीन दिख रहा है, यानी ऊपर तीन से मल्टीप्लाई, नीचे दो से मल्टीप्लाई, ठीक है जी। तो साठ जो है, साठ तो इन साठ जो है वो इन दोनों नंबर से बड़ा दिख रहा है, छोटा होगा। और ये जो तीन लिखा है, तीन छोटा दिख रहा है तो बड़ा होगा, इसका भी आंसर आ गया ऑप्शन ई, ठीक है। तो ये भी आपका ऑप्शन ही सही रहा, ठीक है, ये भी आपका ऑप्शन ही सही रहा। मुझे थोड़ा जगह बनानी पड़ रही है ना, इस वजह से मैंने टाइमर नहीं चलाया, चलाया नहीं तो तुम कहोगे गुरुजी आपको ही इतना टाइम लगे, मेरे पास जगह नहीं है सॉल्व करने की। अभी इस पे देख लेते हैं, तो आप अपने हिसाब से टाइम काउंट कर लेना। देखो नेगेटिव पॉजिटिव का मतलब दोनों पॉजिटिव हो गया, नेगेटिव पॉजिटिव दोनों पॉजिटिव हो जाएंगे। और यहाँ पे बारह से सात चाहिए, यानी चार और तीन हो गया। यहाँ पे चौदह से नौ चाहिए, इसका मतलब सात और दो हो गया। ऊपर दो है, नीचे दो से मल्टीप्लाई कर लिया हमने, दो से मल्टीप्लाई, तो चार छोटा है, चार चार से बराबर है, तीन इन दोनों छोटा है, तो x less और इक्वल टू आई, यानी लेस और इक्वल टू आई, डी बिल्कुल सही जवाब है, ये भी सही रहा आपका, ठीक है। उसके बाद तीन हो चुके हैं, चौथे पे आते हैं। <clears throat> तो भाई चार गुणे दस कितना, पहले पॉजिटिव पॉजिटिव का मतलब क्या होगा, नेगेटिव नेगेटिव, और फिर नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव होगा। चालीस से हमें तेरह चाहिए, यानी आठ पंचे चालीस, आठ और पांच बल्कि तेरह। तीन से दो चाहिए, यानी तीन और एक हो गया। अभी चार और तीन है तो ऊपर तीन से मल्टीप्लाई, ऊपर तीन से मल्टीप्लाई, नीचे चार से मल्टीप्लाई, ठीक है। तो यहाँ पे आ गया हमारा चौबीस, यहाँ पे आ गया बारह। नेगेटिव जो है वो पॉजिटिव से छोटा ही होगा। ये बारह दिख रहा है, चार से छोटा है लेकिन बड़ा होगा, रिजल्ट ई आ गया ऑप्शन। तो यहाँ पे भाई इस जगह पे ई दिख रहा है मुझे, है ना। चौबीस चार से बड़ा दिख रहा है तो छोटा होगा, एक सेकंड, चौबीस चार से बड़ा दिख रहा है तो छोटा होगा, छोटा ही दिख रहा है। एक सेकंड, मैंने कुछ गड़बड़ कर दिया क्या? देखो ये चौबीस है, नेगेटिव पॉजिटिव से छोटा होगा, और ये चौबीस चार से छोटा दिख रहा है तो बड़ा, चौबीस चार से बड़ा दिख रहा है छोटा होगा, ठीक है, छोटा ही है, उल्टा बोल रहे हैं हम। पंद्रह पे आते हैं, नेगेटिव इससे छोटा होगा, और ये पंद्रह चार से छोटा होगा, छोटा ही है, ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी आ जाएगा, तो बी बिल्कुल सही रहा भाई। पांचवे पे आते हैं, बिल्कुल बी ऑप्शन सही है, सेकंड बी ऑप्शन सही है इस चौथे सवाल का। इस जगह पे आते हैं, नेगेटिव पॉजिटिव का मतलब दोनों पॉजिटिव होगा, नेगेटिव पॉजिटिव दोनों पॉजिटिव हो जाएंगे। यहाँ पे आठ आया, छह चाहिए, चार और दो हो गया, और छह दूनी बारह, बारह से सात चाहिए, छह दूनी बारह, बारह सात चाहिए, यानी चार और तीन हो गया। आठ और छह के हिसाब से चौबीस बनाएंगे, यानी ऊपर हम तीन से करेंगे मल्टीप्लाई, ठीक है, और नीचे करेंगे चार से मल्टीप्लाई, ठीक है। तो ये हो गया हमारा बारह, बारह सोलह से छोटा दिख रहा है, दोनों पॉजिटिव है ना, बारह और इस बारह के बराबर है, छह छोटा दिख रहा है सोलह से, छह बारह से छोटा दिख रहा है, लेस और इक्वल टू, यानी कि लास्ट वाला ऑप्शन डी होना चाहिए भाई, लास्ट वाला ऑप्शन डी, लास्ट वाला ऑप्शन डी, लास्ट वाला ऑप्शन डी होना चाहिए ना। तो इसका जो जवाब है ई ई डी बी डी है ना। इसका जो ऑप्शन है देखो मेरे हिसाब से वो होना चाहिए ई ई डी बी और फिर लेस देन यानी कि बी होना चाहिए। लेस देन ही रहा ना, नहीं लेस और इक्वल टू रहा है, बारह लेस और इक्वल टू यानी लास्ट वाला डी, लास्ट वाला डी, तो double E D B D, double E D B D, double E D B D सही है, same same same, double E D B D, same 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 same, ठीक है, double E D B D बिल्कुल ये सही है। तो ठीक है, तो ये पांच हमारे क्वाड्रेटिक के डन हुए। आपको <clears throat> भी यही सलाह देंगे, ऐसे ही पांच एक साथ प्रैक्टिस किया करो, ठीक है। सवाल पे आते हैं अगले, ठीक है जी। अभी मिसिंग, हाँ मिसिंग स्टार्ट हो रहा है, शुरू करते हैं। प्रोडक्ट ही लग रहा है यहाँ पे, अट्ठाईस पंचे एक सौ चालीस, चौदह गुणे तीन बयालीस, पांच और तीन दिख रहा है, ठीक है भाई। चटकाया जाए खींच के, सात और फिर कितना, पांच फिर तीन, तीन पांच सात, हो गया भाई समय समाप्त, ठीक है जी। अगर यहां पे देखें तो क्या दिख रहा है, चौदह गुणे तीन बयालीस, ठीक है। यहां पे देखें अट्ठाईस पंचे एक सौ चालीस, यहां पे देखें तो कितना मल्टीप्लाइड बाई सेवन, तीन पांच सात, यहां पे कितना दिख रहा है मल्टीप्लाइड बाई नाइन, ठीक है जी। नौ सात तीन पांच सात नौ, यानी इस जगह पे क्या होना चाहिए मल्टीप्लाइड बाई वन, बयालीस सौ आंसर। अगला क्वेश्चन, बस एक ही नारा एक ही नाम, बीट द टाइमर, एक ही नारा होना चाहिए, बीट द टाइमर। डिवाइड चल रहा है यहां पे भी, सीधा हाफ दिख रहा है, इकतीस दूना बासठ नहीं, हाफ होने के बाद घट रहा है नंबर, है ना, ठीक। अगर यहां पे चेक करें हम लोग तो क्या दिख रहा है, छप, आधा हुआ, आधा का मतलब हम डिवाइड बाई तो दो कह सकते हैं, आधा हुआ और फिर प्लस दो हो गया, ठीक है जी। आगे नहीं पता, यहां नहीं पता, इस जगह पे अगर हम इसका आधा करते हैं तो वैल्यू कितनी आ जाएगी, छत्तीस, और यहां पे कितना माइनस का फाइव, है ना, छत्तीस दशमलव पांच में पांच घट रहा है, ठीक है। तो अगर इसको लेकर के चलें तो दो तीन चार ऐसा कह सकते हैं क्या, डिवाइड बाई, डिवाइड बाई दो ही होगा, ठीक है जी। ऐसा बना सकते हैं क्या, डिवाइड बाई दो, यहाँ पे भी डिवाइड बाई दो, दो तीन चार पांच, दो तीन चार पांच, ऐसा कर सकते हैं क्या। अच्छा अगर दो से मान लो डिवाइड करते हैं तो कितना आएगा हमारा वन फोर वन, एक सौ इकतालीस, एक सौ इकतालीस में हम तीन घटाएंगे तो नंबर एक सौ अड़तीस आएगी। फिर दो से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा, दो छंग बारह, दो गुणे नौ, ठीक है। चार घटाएंगे तो नहीं अभी यहाँ पे जोड़ना पड़ रहा है, है ना, तो पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव सब अब सही है। एक बार चेक कर लिया जाए भाई, उनहत्तर चार तिहत्तर हो रहा है, ठीक है। अभी यहाँ पे डिवाइड बाय टू करने के बाद माइनस फाइव, ये भी सही है, यानी तो ठीक है, हो गया भाई, एक सौ अड़तीस सही जवाब होना चाहिए, है ना। वन थर्टी एट इस क्वेश्चन का सही जवाब होना चाहिए। देखो पैटर्न आपके सामने लिखा है, वन थर्टी एट करेक्ट रहा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पे। <clears throat> देखो क्वेश्चन ज्यादा करने, <clears throat> सीरीज अच्छा था ना ये, हाँ ये सीरीज बिल्कुल अच्छी थी, इसमें कोई दो राय नहीं। क्वेश्चन ज्यादा करने हैं तो रफ्तार मेंटेन किए रहो। <clears throat> मैथ में देखो फिर से कह रहे हैं भाई, देखो मैथ में वो ताकत है ना, लिटरली बता रहे हैं, सारी ठंडी वंडी गायब हो जाएगी। हाँ ठंडी वंडी सब गायब हो जाएगी। बस वो है कि आपके दिमाग में वो जुनून होना चाहिए, आपके दिमाग में वो जुनून होना चाहिए कि ठीक है ये नंबर्स में हमें खेलना एकदम उड़ा देना एकदम। अगर वो जुनून नहीं आ रहा है फिर ये कहो कि हाँ ठीक है गुरुजी हम मन से आलसी हैं, हम क्या बताएं अब उसके लिए, हम मन से आलसी वो बोल देना। लेकिन लिटरली मैथ में तो वो गर्मी होती है, ठंड वंड तो ऐसी तैसी। आइए चेक कर लेते हैं भाई, यहाँ पे देखो सीरीज की डिमांड क्या है, आपने कहा डिफरेंस की नौ के यहाँ देख लिया हमने, यहाँ पे सोलह का गैप दिख रहा है, इस जगह पे पच्चीस, भाई क्या दिख रहा है, तीन का स्क्वायर, चार का स्क्वायर, पांच के तीन चार पांच, यानी दो का स्क्वायर चार, यहाँ पे एक, यानी सोलह आना चाहिए भाई, सोलह बिल्कुल करेक्ट आंसर है, कहानी खत्म। ऑप्शन नंबर सी। अगले सवाल पे आते हैं। <clears throat> चलिए जी बहुत बढ़िया, शाबाश, उड़ा के एकदम करना है, नया साल आ रहा है, मतलब दो हज़ार तेईस की विदाई एकदम बड़े स्तर पे होनी चाहिए, धूमधाम से एकदम, शाबाश, बहुत बढ़िया। सीरीज की डिमांड देख के नंबर समझ आ रहा है, चौसठ गुणे आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह चौके चौसठ, चौसठ गुणे आठ, भाई देख के समझ आ रहा है कितना इसका आंसर आठ ही मार कर दो, मुझे ऐसा लग रहा है। बाकी चेक कर लेते हैं, देखो आठ दूनी सोलह, सोलह गुणे चार चौसठ, चौसठ गुणे आठ, आगे चेक करने की जरूरत नहीं, आठ चार दो के बाद यहाँ मल्टीप्लाइड बाई वन ही होना चाहिए, तो कौन सी संख्या से मल्टीप्लाई करने के बाद आठ आएगा, कहानी खत्म हो गई। अगले सवाल पे आ जाओ भैया, बोलो जय हिंद जय भारत। <clears throat> बहुत जबरदस्त डिफरेंस लगाया जाए, मैथ में पच्चीस मिनट देना चाहिए, पार्शियलिटी है। हाँ तुम एक काम करो, तुम ही चेयरमैन बन जाओ एग्जाम, हाँ तुम ही चेयरमैन बन जाओ, ठीक है भाई। अभी यहाँ पे चेक करते हैं, अगर यहाँ पे देखा जाए तो अगर हम डिफरेंस लगाएंगे तो तीन आएगा, नौ में पांच चार, सात में चार तीन। भैया क्या दिख रहा है, परफेक्ट क्यूब, दिल में हलचल मच गई, बोलो हाँ परफेक्ट क्यूब दिख रहा है। इस जगह पे देखते हैं दस में चार छह, फिर चार में तीन एक और फिर चार में दो, लो जी भैया, आह क्या बात है, सेवन क्यूब सिक्स क्यूब। यहां पे चेक करते हैं चौदह में नौ आ गया पांच के बराबर, यानी पांच का क्यूब भैया एक सौ पच्चीस होना चाहिए। हो रहा है क्या? पच्चीस नौ चौंतीस दो एक तीन हो रहा है। यानी आगे अगर देखें तो चार का क्यूब यानी चौसठ होना चाहिए, और नौ में चार घटाएंगे पांच और दस में छह घटाओगे चार, तो पैंतालीस इस सवाल का जवाब भैया ऑप्शन नंबर पांच करेक्ट आंसर रहा। देखो क्या है कि हमने यहाँ पे इतने सारे क्वेश्चंस, दस क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं, सवाल बहुत सारे कर रहे हैं। आप सबसे बस छोटी गुजारिश जरूर रहेगी कि सेशन की एनर्जी को मेंटेन, साल की विदाई हो रही, आज उनतीस तारीख हो चुकी है, तीस इकतीस दो दिन बचा है, है तीस इकतीस दो दिन बचा है। फिर इकतीस तारीख को एक बड़ा वर्ग है छात्रों का, एक बहुत बड़ा वर्ग है छात्रों का जो ये कहेगा ठीक है एग्जाम तो देते ही रहेंगे, एग्जाम तो देते ही रहेंगे, इकतीस जनवरी रोज रोज थोड़े आता है। तो मान लो कि उनकी इकतीस जनवरी, एक जन, इकतीस दिसंबर और एक जनवरी, ये दो दिन बर्बाद होगा है। चार तारीख को सोचेंगे चलो आज थोड़ा पढ़ लेते हैं, पांच को एग्जाम देने पहुंच जाएंगे। तो ये भी बड़ी बड़ा संकट वाला समय है इस समय, बहुत संक... अरे ऐसे ऐसे बच्चे हैं कहते हैं कि गुरुजी मेरी तैयारी कम है, एग्जाम ना दे क्या? हम कहते ठीक है एक काम करो आठ सौ रुपया उधार दे दो मुझे, अपना एक पेटीएम नंबर भेज रहे हैं, तुम आठ सौ रुपया उधार दे दो। फिर पूछते हैं गुरुजी अच्छा कब वापस करेंगे? हम कहे क्यों आठ सौ रुपया, साढ़े सात सौ, आठ सौ, साढ़े आठ सौ, नौ सौ रुपया फॉर्म भरते हो, वो तो तुम कह रहे हो कि ठीक है इसे लुटा दिए और उधार मांग लिए, तो तुम कह रहे हो कि गुरुजी मतलब कब वापस करेंगे। तो मतलब ज्यादा वो नहीं है भाई, लोड नहीं लेते बच्चे बैंक एग्जाम का। तीन चार साल जब बेरोजगारी सताती है तब कहते हैं नहीं अब तो मुझे कुछ करना चाहिए शायद। चलिए फिलहाल लाइक वाइक ठोक, दो हजार बच्चे देख रहे हैं, हजार लोगों ने लाइक किया, मतलब का इतना बुरा पढ़ाते हैं हम, हैं? आठ साल से सात, सात साल, आठ साल तकरीबन हो गए पढ़ाते हुए, तो कहा हम इतना बुरा पढ़ाते हैं कि आठ साल से पढ़ा रहे हैं उसके बाद भी तुम लाइक नहीं ठोक रहे, इतना बेकार पढ़ाते हैं हम। हद है यार, मतलब क्या ही बताएं, छीछा लेदर कर दिए एकदम। आइए सवाल शुरुआत करते हैं, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे। <clears throat> अरे नए साल खुमारी दिखने लगी भैया, इंग्लिश की क्लास अभी हुई, रीजनिंग की क्लास हुई, दिखी दिख गया कि बच्चे आज पूरे मौज में हैं एकदम, अभी दो तीन दिन मौज में रहेंगे। ठीक है भाई, शुरू किया जाए। <clears throat> चल भैया, तो एक बात बताओ, क्या सीरीज घट करके कंटिन्यूअस इंक्रीज कर रही है? क्या सीरीज शुरुआत में घटी है क्या? एक बात बताना, सीरीज शुरुआत में घटी है? बिल्कुल घटी है। घटी है तो हम आठ का आधा करके चेक कर लें। आठ का आधा हुआ चार, चार में एक जोड़ेंगे तो पांच आएगी वैल्यू। पांच से आगे बढ़ते हैं तो पांच एक कम पांच में एक घटा तब चार आ गया। चार से आगे हम देखें तो डेढ़ गुना यानी कि छह हुआ, छह में से कुछ नहीं, यानी मुझे यही गलत लग रहा है, अब भगवान जाने का है। एक बार और चेक कर लेते हैं यार, बारह का हम ढाई गुना करेंगे, नहीं सब कुछ तो सही लग रहा है। एक काम करें जरा, चार का देखो जरा डेढ़ गुना, मुझे शुरुआत में ही गलती लग रही है, छह हुआ, छह दूनी बारह, बारह का ढाई गुना, ठीक है जी, और यहाँ पे देखें तो तीन गुना, तो पैटर्न तो ये दिख रहा है ना साफ साफ, तो तीन ढाई दो डेढ़, यानी यहाँ पे कितना होना चाहिए, आप कहोगे एक, और यहाँ पे होना चाहिए आधा। इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि ये गलती रही, यहाँ पे चार होना चाहिए, तो पांच इस सीरीज से गलत टर्म रहा भाई, ऑप्शन नंबर फोर करेक्ट आंसर। जेब बात, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे, सीरीज की डिमांड क्या है मुझे इतना बताओ, सीरीज की डिमांड क्या है उसको फुलफिल करो। अरे इतनी छोटी सी घटना को लिबिल लिबिल नहीं कहा जाता भाई, हाँ तुमको थोड़ा अभी शास्त्रों का अध्ययन और करना चाहिए, इतनी छोटी सी बात को थोड़े लिबिल लिबिल कहते हैं, इतनी छोटी सी बात को लिबिल लिबिल नहीं कहा गया शास्त्रों में। आइए जरा चेक करते हैं सीरीज की डिमांड क्या, मुझे इतना बता दो। आप में से जो बच्चे हैं वो क्या डिफरेंस, देखो बहुत स-, बहुत सारे बच्चों ने बता भी दिया डिफरेंस ही है, तो भाई डिफरेंस लगा के चेक करते हैं एक बार। जैसे यहाँ पे डिफरेंस लगाएंगे दो दिखेगा, कुछ नहीं समझ आया, चार दिखा, ठीक है जी, नौ दिखा, ठीक है जी, पांच में पंद्रह में नौ घटाओ छह आता है, चार में तीन एक सोलह आ गया, ठीक है जी, यहाँ पे कितना आएगा पचपन और पांच मिलके साठ होता है, यानी पच्चीस आ जाएगा। अच्छा बहुत बढ़िया। तो क्या यहाँ पे इतने नंबर कुछ स्पेशल दिख रहे हैं क्या, मुझे बताओ जरा, क्या इतने नंबर स्पेशल दिख रहे हैं? कहो हाँ। इतने स्पेशल दिख रहे हैं, बोलो हाँ। तो भैया अगर इतने स्पेशल हैं तो वन का स्क्वायर वन होना चाहिए ना, बिल्कुल सही बात, छब्बीस में एक घटाओगे पच्चीस के बराबर, ठीक है जी, पच्चीस इस सवाल का सही जवाब, यानी कि गलती कहां पर है, चौबीस, चौबीस गलत रहा, ऑप्शन नंबर पांच करेक्ट आंसर। अच्छा आप में से बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जो शुरुआत में आधे घंटे खाली सेशन लेते हैं, बोलो हाँ, ऐसे बहुत सारे बच्चे होंगे जो हर दिन जुड़ते हैं और खाली आधे घंटे चालीस मिनट सेशन लेते हैं फिर भाग जाते हैं, और उनको पता है कि मेन तो स्टार्टर होता है, है ना। <clears throat> राजू श्रीवास्तव अब हमारे बीच नहीं रहे, राजू श्रीवास्तव एक उनका शादी वाला बड़ा एक इवेंट था, मतलब शादी के ऊपर उन्होंने जो स्टैंड अप कॉमेडी की थी वो बड़ा फेमस हुआ था, है ना। तो उन्होंने कहा था कि मतलब कि बहुत सारे लोग होते हैं जो कि पूरा प्लेट भरते हैं, काहे कि कल को कोई ये ना कह सके कि तूने कहां तक लिया था, खाली सलाद तक, खाली सलाद तक, वहां तक तो सजावट थी, मेन कोर्स तो उसके बाद था। तो ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं हमारे साथ, तो शुरुआत में खाली स्टार्टर स्टार्टर देख के भाग जाते हैं। फिलहाल आइए अगले क्वेश्चन पे देखते हैं भाई, कल को तुम्हें कोई ये ना कह सके कि हाँ ठीक है क्या तुमने खाली चालीस मिनट सेशन लिया था, आहा, उसके बाद तो मेन कोर्स था, शुरुआत में तो स्टार्टर था। चलो आगे बढ़ते हैं।
चलो भाई बहुत जबरदस्त, रफ्तार टॉप पे होनी चाहिए भाई, समय समाप्त हो चुका है। सीरीज की डिमांड क्या है भाई, जरा आप बताएं, क्या ये नंबर्स कुछ अपने आप में स्पेशल तो नहीं? क्या ये नंबर्स कुछ स्पेशल तो नहीं है? आप कहोगे गुरुजी नहीं, स्पेशल नहीं है। अगर ये स्पेशल नहीं है तो हमें क्या करना चाहिए, डिफरेंस लगाना चाहिए। बोलो हाँ, ग्यारह का डिफरेंस, तेरह का डिफरेंस, ठीक है जी। आगे पता देखा जाए तो तेरह का फिर से डिफरेंस दिख गया, इस जगह पे देखे पांच में दो तीन, सात में पांच दो, तेईस का डिफरेंस, यहाँ पे आठ में पांच तीन, नौ में सात दो, तेईस का डिफरेंस, इस जगह पे सात में आठ, सत्रह में आठ नौ, इक्कीस उन्नीस यानी उनतीस का डिफरेंस। अच्छा जी, तो मतलब <clears throat> गजल खतरनाक चल रही है। नौ में छह तीन, तीन में दो एक, ठीक है, दो में नौ यानी बारह में नौ तीन, चार में तीन एक, और फिर आगे पांच में दो तीन, सात में पांच दो, आए दादा, आठ में पांच तीन, नौ में सात दो, मतलब छीछा लेदर। ग्यारह से लेके भैया उनतीस चल रहा है, ग्यारह से उनतीस। क्या प्राइम नंबर का सेट बना सकते हैं? एक बार बताएं आप सभी, क्या प्राइम नंबर का सेट बन सकता है? कुछ लोग एक सौ बावन बता रहे हैं गलत, बहुत सारे बच्चे यहां पे एक सौ बावन को गलत बता रहे हैं। प्राइम लगा दे, मुझे भी लग रहा है ग्यारह से उनतीस, क्योंकि बीच में तो लिबिर लिबिर दिख रहा है मुझे, मुझे शुरुआत और फाइनल सही दिख रहा है। अगर एक बार हम प्राइम लगा के चेक करें साथियों तो क्या तेरह, सत्रह, उन्नीस, तेईस और फिर उनतीस, क्या ये बन जाएगा पूरा? अब देख लो, बन जाएगा ना पूरा। अगर कॉन्जिक्यूटिव प्राइम नंबर्स लगाएं तो ग्यारह, तेरह, सत्रह, उन्नीस, तेईस, उनतीस बन जाएगा। गलती कहां पे दो दिख रही है? तेरह तेरह बराबर दिख रहा है, तेईस तेईस बराबर दिख रहा है, यानी गलती इन दो नंबर्स पे दिख रही है। बोलो हाँ या ना, इनकी जगह पे सत्रह उन्नीस कर लिया जाए। एक बार चेक करते हैं, अगर सत्रह उन्नीस करते हैं तो नौ और सात मिलकर के, नौ और सात मिलकर के कितना, नौ सात मिलकर सोलह होता है, तो नौ सात मिलकर के सोलह एक कैरी, और तेरह एक चौदह और चौदह और एक मिलकर के पंद्रह, एक सौ छप्पन अगर होता तो क्या एक सौ छप्पन में उन्नीस जोड़ने पे पचहत्तर आता? बिल्कुल आता है भाई। तो एक सौ बावन गलत रहा भाई, बिल्कुल सही जवाब जिन्होंने एक सौ बावन दिया। मतलब बेहतरीन सीरीज, दिमाग का मतलब क्या बोलते हैं, दिमाग की पूरी एक्सरसाइज हो रही है। खाली इंस्टाग्राम देख करके दिमाग को कमजोर ना करें। ऐसे बहुत सारे छात्र हैं जो मतलब दिमाग पे रत्ती भर भी लोड नहीं लेते। अच्छा, ये एक्सपीरियंस हम लगातार पिछले एक साल से क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि सत्रह जनवरी दो हज़ार तेईस को मेरी शादी हुई, सत्रह जनवरी दो हज़ार तेईस को मेरा विवाह हुआ, और उसके बाद क्या है कि एक नए परिवार के साथ हमारा संबंध जुड़ा। तो हमारे जो साले लोग हैं, हमारे चार साले हैं, मतलब दो परिवार मिला के चार साले हैं, हैं? तो चारों का है, मतलब उसमें सबसे बड़ा जो है वो अभी फिलहाल उसकी उम्र चौबीस साल है, सबसे बड़ा वाला साला चौबीस साल का है।
तो और सबसे छोटा वाला जो है वो ग्यारहवीं क्लास में है। तो ये जो वर्ग है ना, ये उम्र वाला, मतलब समझ रहे हो ना, ग्यारहवीं क्लास में पढ़ने वाले से चौबीस साल, तो उन बच्चों की जो ऐसा दिल्ली एनसीआर गुड़गांव वाले जो लोग हैं, है ना, तो उनसे ये वो अनुभव ज्यादा हम आजकल बोलने लगे हैं, क्योंकि एक साल से ही ज्यादा अनुभव प्राप्त हो रहा है हमें, है ना। तो उसमें होता क्या है कि मतलब जैसे हल्का भी दिमाग की बात करें, अरे जीजा जी बस करिए, मतलब नहीं, मतलब हल्के से कोई मतलब पढ़ाई लिखाई की बात कर दो, जीजा जी नहीं मतलब ठीक है, अरे और उनकी बातें का अंदाज क्या होता है, जीजा जी आपने वो देखा, वो भी एक वो वायरल हो रही है लड़की एक, वो आपने देखा क्या जीजा जी, वो आपने वो वो वाला जो वायरल हो रहा है वीडियो वो देखा क्या? इसके ऊपर कुछ है ही नहीं दुनिया में, है। तो ये अनुभव ज्यादा प्राप्त हो रहा है, इसलिए हम इस विषय में आजकल ज्यादा डांटने लगे हैं आप लोग को। तो ये हकीकत है भाई। फिलहाल आइए अगले सवाल पे, हम लोग से तो यही है नहीं तो <laughs> चलो फिलहाल आइए इस सवाल पे। फिलहाल ये सीरीज जो है वो तो अपना खुल के पैटर्न बता रही है, क्या कहते हो? बहुत बढ़िया भाई, शाबाश, जबरदस्त। अच्छा ये बताओ, सीरीज खुल के अपना पैटर्न बता रहे कि नहीं? कहो हाँ गुरुजी। कैसे? डिवाइड बाई चार दिख रहा है, मल्टीप्लाइड बाई पांच भी दिख रहा, ठीक है, फिर डिवाइड बाई चार दिख रहा, बिल्कुल दिख रहा है भाई, और मल्टीप्लाइड बाई पांच भी दिख रहा है। लो जी, चार नंबर मिल गए यार पैटर्न में, आगे जरूरत ही नहीं। तो आगे डिवाइड बाई चार करके एक बार चेक कर लो। अगर हम चार से डिवाइड करते हैं, अठारह चौक बहत्तर, सात दशमलव पांच डन रहा, गलती यहाँ पे ठोक दो नौ सौ अड़तीस दशमलव पांच, क्योंकि ऑप्शन में ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है कि ऑल टर्म्स आर करेक्ट, ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है। अगर ऐसा ऑप्शन नहीं है तो बस ठीक है, एक ही गलती मिलेगी हमें। अगले सवाल पे बढ़ते हैं भाई। एक आखिरी सवाल रॉन्ग नंबर सीरीज का तहलका मचा दिया है आपने कमेंट बॉक्स में, चैट रेट आपकी एग्रेसिव चल रही है। <clears throat> बहुत जबरदस्त भाई, शानदार। अब इसके बाद चलेगा कैलकुलेशन, बस मुझे इतना देखना है कैलकुलेशन के शुरुआत के पांच सवाल में ऑप्शन है कि नहीं, मुझे उतना देख लें बस हम एक बार। ठीक है। अच्छा क्या ऐसा अपने आप में स्पेशल नंबर लग रहे हैं क्या, जरा सा इसे बताओ साथियों, क्या ये नंबर्स जो दिख रही हैं क्या ये अपने आप में स्पेशल है क्या? मुझे तो यार बहुत सारे परफेक्ट स्क्वायर और क्यूब नजर आ रहे हैं। हम्म, मुझे तो बहुत सारे परफेक्ट स्क्वायर और क्यूब नजर आ रहे हैं दोस्तों, क्या कहते हो, है ना? <clears throat> परफेक्ट स्क्वायर और क्यूब भाई अगर हम यहां पे देखें, जैसे सोलह का स्क्वायर दिख रहा, ठीक है, यहाँ पे पंद्रह का क्यूब दिख रहा, यहाँ पे चौदह का स्क्वायर दिख रहा है ना, और यहाँ पे तेरह का क्यूब होना चाहिए, तेरह का क्यूब इक्कीस सत्तानवे, तेरह का क्यूब अगर लिख दें तो बारह का स्क्वायर एक सौ चवालीस भी नहीं दिख रहा। यहाँ पे देखें तो सत्रह का क्यूब दिख रहा है, ये मुझे याद है बहुत बढ़िया से।
और हम विद्या कसम खा करें, विद्या रानी कसम, इसका क्यूब मुझे क्यों याद हुआ बताएं? पता मुझे क्यों याद हुआ? क्योंकि मैंने इंस्टाग्राम पे एक रील देखी थी, हाँ, खूब भयंकर जो है बैकग्राउंड म्यूजिक के साथ, खूब भयंकर बैकग्राउंड म्यूजिक के साथ, मतलब हम खुद आत्मविभोर हो गए। और उस रील में था क्या कि मतलब क्यूब रूट निकालने की ट्रिक थी, खूब भयंकर, मतलब सारी दुनिया मिटा देंगे अगर तुझे कुछ भी हो गया तो, ऐसा वाला। और उसमें क्यूब रूट नि-, निकालने की ट्रिक ऐसी बताई गई थी कि 5 1 2 का क्यूब रूट निकालना है तो आप एक काम करो, सबको जोड़ दो, 5 1 6 2 8, ठीक है। और अगर ऐसा क्यूब रूट निकालना है कि 4 9 1 3 ऐसा लिखा है भाई, तो एक काम करो, सबको जोड़ो, 4 9 13, 13 1 14, 14 3 मिलके 17, तो इसलिए मुझे याद हो गया ये 4913। ऐसा नहीं इंस्टाग्राम बीच बीच में फायदा भी करता है। फिलहाल दोस्तों इस सवाल में थोड़ा लोचा लग रहा है क्योंकि ये नंबर भी गलत दिख रही है और ये नंबर भी गलत दिख रही है। यहाँ पे 2197 होना चाहिए, यहाँ पे 144 होना चाहिए। डिफरेंस हम लगा नहीं सकते क्योंकि सब कुछ फॉलो हो रहा है। बोलो हाँ या ना? <clears throat> डिफरेंस तो हम लगा नहीं सकते क्योंकि सब कुछ फॉलो हो रहा है। क्या कहते हो? हम्म, तो कुछ लोचा आपको दिख रहा है, है ना? दो नंबर गलत दिख रहे हैं भाई, इस सवाल में थोड़ी मिस्टेक है साथियों, है ना, थोड़ी मिस्टेक दिख रही है, यहाँ पे दो टर्म गलत दिख रहे हैं, बाकी सारे परफेक्ट स्क्वायर और क्यूब लिखे हैं। तो इस सवाल में थोड़ी सी मिस्टेक है। यहाँ पे आपको अगर मल्टीपल चॉइस टाइप में क्वेश्चन हो तो दोनों मार्क कर देना, ये भी गलत है ये भी गलत है, ठीक है। बहरहाल अब अगले सवाल की तरफ बढ़ेंगे और थोड़ा सा अब देखो 30 मिनट हो चुका है सेशन, हम लोग को बहुत सारे क्वेश्चन करने हैं, है ना, आपको पता है बहुत सारे स्टार्टर है अभी ये खाली इतना हो चुका है। और स्टार्टर का जो मेन आइटम होता है खाने में, स्टार्टर का मेन आइटम क्या होता है, जो स्नैक टाइप में होता है ना, लोगों का पसंदीदा चाउमीन टाइप में, नूडल, तो अब वो शुरू होने वाला है जहां पे आप खुल के परफॉर्म करेंगे और हर बच्चा आपको कम्पीट करेगा, हर बच्चा भयंकर कंपटीशन देगा। शुरू करते हैं ताबड़तोड़ अंदाज में कैलकुलेशन यानी सिंप्लीफिकेशन। बस आपसे गुजारिश ये रहेगी कि क्वेश्चन नंबर हम नाम नहीं लेंगे, आप में से जिनका नाम नहीं आता ऊपर तो बुरा मान जाते हैं। तो आइए शुरुआत कर रहे हैं, ठीक है साथियों, स्टार्ट करेंगे। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे सिंप्लीफिकेशन का, 20 सेकंड बस, बीट द टाइमर इतना कहेंगे, एक ही नारा एक ही नाम, ठीक है जी, बीट द टाइमर। चलो जी, समय समाप्त होता है साथियों, आगे बढ़ते हैं। <clears throat> मैंने पहले भी कहा जितना काम मन में हो जाए उतना काम मन में करें। अगर हम 14 से डिवाइड कर दें, अगर इसी सवाल को हमें मन में करना, अगर हम 14 से डिवाइड कर दें साथियों तो ये 14 गायब होगा, यहाँ पे 14 अट्ठे एक सौ बारह आएगा, यहाँ पे 30 आएगा और 30 में 8 घटाएंगे तो वैल्यू 22 आ जाएगी। और यहाँ पे दिख रहा है हमें x अपॉन पांच गुणे सात पैंतीस, ठीक है जी, ऐसा दिख रहा है। तो यानी पैंतीस दूना सत्तर और सात और सत्तर और सात मिलके कितना आ जाएगा, 770 के बराबर। भाई ऑप्शन नंबर 1 दिख रहा है इस सवाल का करेक्ट आंसर रहा, ठीक है ना।
एक छोटा सा <clears throat> सवाल इसी जगह पे बनता है, एक सवाल छोटा सा बनता है, यहाँ पे हम एक बार चेक करेंगे, नोट करके है, दो ऑप्शन देंगे, आप लोग पोल के माध्यम से आंसर देंगे। सवाल यह है कि 16 डिवाइड बाई 4 डिवाइड बाई 2 कितना होगा। ठीक है जी, ये कितना होगा, क्योंकि एक हम बोर्ड मास के हिसाब से यही जानते हैं ना कि यार डिवाइड करना चाहिए हमें। तो इसका पहला जो ऑप्शन है साथियों वो है 8 और जो दूसरा इसका ऑप्शन है वो है 2। तो एक बार सभी छात्र कमेंट बॉक्स में हमें बताएंगे कि कौन सा ऑप्शन सही है। सवाल आपकी स्क्रीन पे लिखा है और बस रफ्तार मेंटेन रहनी चाहिए। आपको बताना है कि ऑप्शन ए सही है, ठीक है साथियों, ऑप्शन ए सही है या ऑप्शन बी सही है। ठीक है, आपको पोल एक आपको दिख रहा होगा, इस पोल पे आपको एक बार टिक करना है सभी छात्र तेजी के साथ, और इसके तुरंत बाद हम लोग आंसर पे आ जाएंगे। इस सवाल को मैंने इसलिए दिया कि आपको इसकी थ्योरी क्लियर हो जाए, इसका कंसेप्ट क्लियर हो जाए, इसलिए मैंने ये सवाल आपके सामने रखा है। ठीक है, क्योंकि जिन बच्चों को आता है उनके तो कहे गुरुजी मतलब क्या कर रहे हैं, मतलब जल्दी आगे बढ़िए, अगले सवाल पे जल्दी प्लीज आइए। लेकिन जिनको नहीं पता उनके लिए ज्यादा जरूरी है। पोल पे आंसर दीजिएगा। बहुत सारे बच्चे ऑप्शन बी बताए हैं, यहाँ पे 90% ने बी बताया है, लेकिन 10% वो हैं जिनको लेके हमें पीड़ा है। वो 10% हैं, देखो 11% हो गए अब, जिनको लेके हमें पीड़ा है थोड़ी सी कि उनको कैसे भाई मेन स्ट्रीम लाइन में जोड़ा जाए। तो जरा ध्यान दें, हमेशा डिवाइड कभी भी आए ना, कभी भी डिवाइड है, बोर्ड मास के अकॉर्डिंग क्या है कि डिवाइड पहले किया जाता है मल्टीप्लाई के पहले, लेकिन जब एक से ज्यादा डिवाइड लगे हो तो कौन सा डिवाइड पहले करें। जैसे कुछ बच्चों ने क्या किया, 4 डिवाइड बाई 2 पहले कर दिया तो इनको मिला यहाँ पे 2, 16 में 2 घटा के इन्होंने 8 बता दिया। कुछ बच्चों ने ये वाला डिवाइड पहले किया, 16 में 4 को डिवाइड किया, 4 आया, 4 को 2 से डिवाइड करके इन्होंने 2 बता दिया। तो ऐसी ऐसी विषम परिस्थिति में आपको करना क्या है, डिवाइड की जगह मल्टीप्लाई का साइन लगाए, जो भी नंबर लिखे उसका रेसिप्रोकल लिख दें 1/4, फिर डिवाइड दिखा मल्टीप्लाई लगाया, सामने 2 लिखा 2 का रेसिप्रोकल लिख दिया, और अब आपको सही जवाब मिल जाएगा, तकलीफ कहीं पे भी नहीं होगी, बिल्कुल <clears throat> आराम से आंसर आपका ऑप्शन नंबर 2 आ जाएगा। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पे। चलो तो कंसेप्ट क्लियर हो। 13% बच्चों ने देखो भाई ए बता दिया, तो कष्ट वाली बात है कि नहीं? देखो 87% बिल्कुल सही बात है, मेजोरिटी में है आप। हम्म, अच्छा रेलगाड़ी अप्रोच, ये बड़ा बढ़िया भाई, रेलगाड़ी में ऐसा क्या खास बात होती है? 10 यहां पे सबसे पहले सौम्य रंजन साहू, मनोजीत सिन्हा ऑप्शन नंबर ई बता रहे हैं, यहाँ पे कह रहे हैं 5 आएगा इस सवाल का जवाब। भाई चेक करते हैं, बड़ा खतरनाक सा कैलकुलेशन लग रहा है यार। भाई ये नंबर कितनी आएगी, 26 दूना कितना होता है 52, कहो हाँ, 26 दूना कितना होता है 52, यानी कि 5 कैरी, 26 पंचे 130, 5 मिलकर के कितना आएगा 135 आएगा।
अब क्या करना है कि ये वाली नंबर और ये वाली नंबर जुड़ेंगी और उधर जाके घट जाएंगी, तो दो और चार मिलकर के छह, एक और पांच मिलकर के छह, फिर दो और तेरह मिलकर के पंद्रह, घटा दिया भाई कितना आ गया, डबल जीरो तो आया ही, बाकी यहाँ पे तिरालीस सौ आ गया। इधर कितना लिखा गया, three eight seven double zero divide by x बराबर इतना। तो इस इतने सवाल का जवाब क्या होगा, देखो double zero double zero cancel, क्या ये नौ बार जा रहा है, बिल्कुल नौ बार जा रहा है, तो ऑप्शन ई करेक्ट आंसर रहा भाई इस सवाल का। बेहतरीन सवाल रहा। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। <clears throat> अगले क्वेश्चन पे हम लोग मूव कर चुके हैं। आप लोग की संख्या इतनी कम क्यों है बताओ जरा, ठंड का आनंद ज्यादा जरूरी है क्या? आज शेयर वगैरह नहीं किए आप लोग? हम्म, क्या कहते हो आज, मतलब करना ही नहीं शेयर वगैरह? <clears throat> चलो भाई बहुत जबरदस्त। इस क्वेश्चन पे आते हैं। यहाँ पे कितना लिखा गया, आपने कहा एक्स अपॉन फाइव लिखा गुरुजी, इसके आगे मत छेड़िएगा है। आगे बढ़ा जाए तो दो सौ छह का आधा कितना होता है, अच्छा दो सौ छह का आधा, अरे फिफ्टी परसेंट फील होता है ना, तो कितना आता है वन जीरो थ्री आता है। यहां पे चार से डिवाइड करेंगे अस्सी गुणे तीन कितना आता है दो सौ चालीस, ठीक है जी। इनको जोड़ो तीन सौ तिरालीस, क्यूब रूट ले लोगे सेवन आएगा, जवाब आ गया पैंतीस। बोलो जय हिंद जय भारत। इतना सही रहा यार, बस इतना सही रहा। <clears throat> मुझे लग रहा है ज्यादा मतलब टेंशन में आ गए हो तुम लोग, है ना, बहुत टेंशन में आ गए हो ना, परेशान टाइप में। अच्छा मुझे इतना बताओ, हम एक नाम ऐसा मतलब <clears throat> जैसे आप लोग Adda247 यूट्यूब चैनल पे जुड़े हुए हो और सबके सेशन देखते हैं आप लोग, तो बताना ये इस टाइप में अपना सेशन कौन स्टार्ट करता है, ठीक है बताना। <clears throat> मतलब से सेशन स्टार्ट हुआ <clears throat> तो शुरू हुआ कि गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं टीचर ट्रेनर मोटिवेशनल स्पीकर, मैं टीचर ट्रेनर मोटिवेशनल स्पीकर आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। कौन स्टार्ट करता है बताओ, बहुत टेंशन हो रही है तो हम बता रहे हैं ना कौन इसे स्टार्ट करता है। मैं टीचर ट्रेनर मोटिवेशनल स्पीकर है, अच्छा हाँ नोनी सर, चलो बहुत बढ़िया, ठीक है, मतलब आप जुड़े रहते हो पूरे सेशन में, मतलब हाँ आप, आप हैं अड्डा पर, अड्डा परिवार का हिस्सा। चलो जी आगे बढ़ते हैं। चलो अभी इसके बाद हम, हाँ अभी इसके बाद फिर कुछ पूछते हैं, अभी फिर पूछते हैं, इस सवाल के बाद अगला पूछेंगे नाम, फिर बताना।
ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर फटाक से आंसर बताया जाए, उसके बाद फिर अगला पूछते हैं। अच्छा वेलकम बैक, हाँ ये भूल गए थे यार हम, वेलकम बैक। चलो जी यहाँ पे आते हैं, <clears throat> इसको उड़ाते हैं, कितना दिखेगा यहाँ पे, 225 का डबल दिख रहा है ना ये, तो यानी नंबर आ गए 20। ठीक है जी, तो ये 20 20 कैंसिल हो गया, मतलब इस साइड बचा 115, छोड़ दो इसको। इधर 48 नीचे आएगा तो 12 चौक 48, ऐसा कट मार सकते हैं ना आप लोग, 12 चौक 48 यानी x डिवाइड बाई 4, बिल्कुल सही बात, यानी x डिवाइड बाई 4 हो गया भाई, 48 नीचे आएगा ना, बगल में कितना है आपने कहा 230, बहुत बढ़िया। अभी इसको कैंसिल मारो कितना आता है 2, इसको कैंसिल मारा कितना आता है 2, यानी x की वैल्यू 2। थोक में काटने वाली बात आपको कई बार बताया मैंने, थोक में काटा करो, है थोक में काटने के बाद कई बार बताया ना, तो थोक में काटेंगे तो बहुत जल्दी हो जाएगा सब कुछ। अच्छा ये बताओ इस टाइप में कौन स्टार्ट करता है? <clears throat> Very good evening dear aspirants, very good evening dear aspirants, ये कौन स्टार्ट करता है? और चार कंपोनेंट इकट्ठा कर लेना है, क्या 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 यार, <laughs> चार कंपोनेंट इकट्ठा करने की बात होती है, दिल दिमाग नहीं, दिमाग कंसंट्रेशन, पेन और पेपर, नोटबुक और paper. Very good evening dear aspirants, चार कंपोनेंट इकट्ठा कर लेना, दिमाग कंसंट्रेशन, पेन एंड पेपर। अच्छा सौरभ सर, चलो जी आगे बढ़ते हैं हम लोग। हाँ ठीक है, मतलब पकड़ बनाए हो तुम लोग, उसमें कोई दो राय नहीं। प्रोफेसर हाँ बिल्कुल सही बात। ठीक है ठीक है, अब की वाला नहीं बता पाओगे। चलो जी यहां पे आते हैं भाई, 34 का 5 गुना करना है यहाँ पे, और इधर क्या करना है भाई, 34 का पहले 5 गुना कर लेते हैं, तो 17 तो लिखा ही है, और बाकी 34 का 5 गुना करें, करेंगे तो कितना, पांच चौक बीस, दो कैरी पांच गुणे तीन पंद्रह और दो मिलकर के 17 आ जाएगा। ठीक है जी, अभी 7 से कैंसिल करते हैं, नीचे 3 आएगा, ऊपर 4 आएगा, यानी 40 डिवाइड बाई, अब 3 से 3 कैंसिल हो गया यार, छोड़ो, तो कितना आ गया 40, बस आंसर आ गया आपका। ये कितना 130, 17 जोड़ोगे 147, ठीक है, 147 आंसर आ गया, ऑप्शन नंबर 4 करेक्ट आंसर रहा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, इसके बाद जिसका नाम लेंगे वो नहीं बता पाओगे आप, फिर ये पक्का है।
ठीक है भाई, इस सवाल पे आते हैं। यहाँ पे क्या कर सकते थे, सबसे पहले तो 25% लिखा गया, हम करेंगे क्या, इस परसेंटेज से इन दो जीरो कैंसिल कर देंगे, इससे बड़ा बढ़िया लगेगा। कैसे, अब देखो 17 और 5 मिलके 85, तो ऊपर नंबर आ गई 5 के बराबर, ठीक है। फिर 13 को 7 से कैंसिल कर 7 आ गया, यहाँ पे 7 आ गया, तो 5 दिख रहा है, 7 दिख रहा है, ठीक है जी। अभी कुल मिला के इन्हीं को मल्टीप्लाई करना, 5 अठे कितना आ गया 40, 40 हो गया, और इधर 9 गुणे 7 कितना आ गया 63 के बराबर, 63 हो गया, और इसमें आके 800 घट जाएगा, ठीक है, और बराबर ही हमारे क्वेश्चन मार्क की वैल्यू। तो चार गुणे तीन बारह, एक करी चार छंग चौबीस और एक मिलके पच्चीस, ठीक है, इसमें घटेगा कितना 800, तो नंबर कितना आ गया 25 में 8 घटाया 17, 1720 आंसर। कहाँ पे लिखा गया, ऑप्शन नंबर 2 करेक्ट आंसर, <clears throat> ठीक है। और ये कैसा, मतलब ये कौन बता, टीचर का नाम बताना, ठीक है। <clears throat> जी नमस्कार दोस्तों, ये कौन करता है बताओ जी। नमस्कार दोस्तों, आओ अगले सवाल पे। आ, ठीक ठीक ठीक, चलो जी समय समाप्त हो चुका है, अगले सवाल पे आते हैं। ठीक है, पकड़ में आ गया, आगे बढ़ते हैं। परसेंटेज से डबल जीरो कैंसिल, यहाँ पे कितना आ गया 29x, ठीक है। अभी यहाँ पे आते हैं तो 20% का मतलब 1/5 होता है, है ना, 1/5 यानी 250 का अगर 1/5 करेंगे तो वैल्यू 50 आएगी, और 50 का मतलब होता है 50 लिख करके दो जीरो और बढ़ाने पड़ेंगे यानी 5000 हो जाएगा, ठीक है। इसमें हमें क्या करना पड़ेगा, 800 और जोड़ना पड़ेगा, ठीक है, यानी 5800 हो जाएगी वैल्यू। और 5800 को अगर हम यहाँ पे 29x लिखा है, यानी अगर x की वैल्यू लेंगे तो हमें 29 से डिवाइड करना पड़ेगा और इसलिए जवाब 200 आ जाएगा। थोड़ा और रफ्तार मेंटेन कर, बहुत धीरे कर रहे हैं आप लोग भाई, है ना, अभी बहुत सारे क्वेश्चन करने हैं हम लोग को, <clears throat> क्वेश्चंस बहुत सारे कर रहे हैं, जल्दी से पहले फटाक से 30 क्वेश्चन चटकाते हैं हम लोग। लेकिन आप लोगों की संख्या बहुत होल्ड सी हो गई, मुझे ऐसा लग रहा है, लिटरली बहुत ऐसा ऐसा लग रहा है, है ना। चलिए <clears throat> तो समय समाप्त हो चुका है साथियों, यहाँ पे आते हैं हम लोग।
एक बात अच्छा हमेशा ध्यान रखना, मतलब अभी जिस टाइप के कैलकुलेटिव सिंप्लीफिकेशन रख रहे हैं, बीच बीच में दो चार डाल देते हैं नॉर्मल टाइप में बीच बीच, लेकिन उसके अलावा कॉम्प्लिकेटेड भी खूब, मतलब कैलकुलेटिव रख रहे हैं, ठीक है, ताकि एग्जाम में दिक्कत ना आए आपको। <clears throat> अभी इस जगह इसको अगर कैलकुलेट करना है तो आपको पता है कि ये नंबर इस साइड जा करके ऐड होगी, तो आठ गुणे तीन कितना आ गया चौबीस, दो कैरी, सत्रह गुणे आठ कितना होता है एक सौ छत्तीस, दो और जोड़ोगे एक सौ अड़तीस आएगा, जुड़ेगा ये नंबर, जोड़ लेंगे। पंद्रह से मल्टीप्लाई करना है, पंद्रह चौके साठ, जीरो छह कैरी, पंद्रह सत्ते एक सौ पांच और छह मिलकर के एक सौ ग्यारह, यानी ग्यारह कैरी, पंद्रह गुणे तीन पैंतालीस में ग्यारह जोड़ोगे छप्पन यानी छह, पांच कैरी, पंद्रह दूनी तीस और पांच मिलकर के पैंतीस आ गया। अभी ये नंबर जाकर के घटेगी, तो एक काम करते पहले जोड़ते हैं, सात चार ग्यारह, सात आठ पंद्रह, एक मिलकर के सोलह, एक कैरी, पांच एक छह और तीन मिलकर नौ, पांच और एक मिलकर छह, घटेगा कितना भाई ये नंबर थ्री फाइव सिक्स वन, तो थ्री फाइव सिक्स वन घटेगा और नंबर आएगी हमारी थ्री फोर डबल जीरो के बराबर। सामने लिखा गया थ्री फोर और double zero divide by x बराबर इतना। तो अब आप देख सकते हैं कि ये हमारा फाइनल आंसर है, यानी कि जवाब आ गया वन के बराबर। भाई चौंतीस चौंतीस कट जाएगा ना, thirty four hundred, thirty four hundred, hundred. अगले क्वेश्चन पे आता है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, जल्दी से इसको चटकाया जाए भाई फटाक से। चलो शाबाश, ठीक है जी, बढ़िया हो गया भाई, समय समाप्त। अब एक बात बताएं जरा, जैसे यहाँ पे दशमलव चार लिखा है, है ना, इसको पांच से मल्टीप्लाई कर दें तो कितना आता है, पैंतीस गुणे पांच एक सौ पचहत्तर होता है, पैंतीस गुणे पांच कितना होता है एक सौ पचहत्तर, दो और जोड़ दो तो कितना आएगा वन सेवेंटी सेवन, और बगल में कितना है पच्चीस है। तो अगर हम वन सेवेंटी सेवन को पांच से और मल्टीप्लाई करते हैं तो पांच गुणे सात होता है पैंतीस, और सत्रह पचे पचासी और तीन मिलकर के अट्ठासी। आप इसको पच्चीस से मल्टीप्लाई करेंगे, अगर मान लीजिए पच्चीस गुणे चार सौ, ठीक है, एक जीरो गायब दस करी, पच्चीस पंचे एक सौ पचहत्तर, दस पाँच पच्चीस तीन पचहत्तर, चलो ठीक है, अभी हो सकता है कि यहाँ पे मिस्टेक हुई हो तो देख लेना अपने हिसाब से। बाकी टू सेवन नाइन फाइव और डिवाइड बाई एक्स लिखा गया, अड़तीस का स्क्वायर कितना होता है वन चौदह सौ चवालीस होता है, घटाएंगे चौदह में पाँच घटाओगे वैल्यू नौ आएगी। अच्छा नौ से हम पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तभी तो एक यूनिट डिजिट मैच करा लो आप, है ना। अभी इसके बाद तो यूनिट डिजिट लगा दो वही काफी है, क्योंकि अगर ये नंबर घटेगी इसमें तो लास्ट डिजिट पांच आएगी, और पांच को किससे मल्टीप्लाई करें कि ये पांच आ जाए, नहीं चार में पांच घटाओगे नौ आएगा, नौ को किससे मल्टीप्लाई करें कि पांच मिल जाए, तो बस पांच और कुछ नहीं है। इस सवाल पे आते हैं साथियों, शाबाश। फिर से कहेंगे बहुत सारे क्वेश्चन करने, हम चाह रहे हैं कि जल्दी से ये कैलकुलेशन वाला पार्ट जल्दी से खत्म किया जाए, फिर अपन हम लोग D I arithmetic, D S, Q one Q two इन सब इन सब की दुनिया में मूव करें, ठीक है।
हो गया भाई समय समाप्त, ठीक है, यहां पे आते हैं। <clears throat> तो लिखा गया 2000 का एक चौथाई जो कि 500 होगा, 2000 का एक चौथाई करेंगे तो वैल्यू 500 आएगी। 500 में 280 घटाओगे तो 220 मिलेगा, यानी पूरी नंबर, ये पूरी नंबर हमारी 220 हुई। ये काम मन में करेंगे आप लोग और इसको जोड़ेंगे आप तो 560 आएगा नंबर, है ना, 560। इसमें क्या होगा कि 112 घटेगा। अब जब घटाओगे 60 में 12 घटाओगे 48, 5 में 1 घटाओगे 4, बाकी यहां पे देखेंगे तो 7 नीचे आएगा तो 14, मैंने मतलब ऐसा हो गया ये कि दोनों, चूंकि दोनों नंबर नीचे आएंगे और 14/7 तो 2 होगा ऊपर, तो कुल मिला के यहां पे जो बचेगा वो बचेगा पांच नीचे और दो ऊपर, है ना, ऐसा बचेगा ये। ठीक है, आप इसको चेक कर लीजिएगा अपने हिसाब से। दो से कैंसिल करेंगे तो दो दो चार पांच मल्टीप्लाई करोगे तो बीस, पांच दूनी दस, दो बारह, तो जवाब आ गया कितने, नहीं दस और एक मिलके ग्यारह, तो ग्यारह सौ बीस इस सवाल का जवाब आ गया। ऑप्शन नंबर दो करेक्ट आंसर रहा। अभी पच्चीस कंप्लीट कर चुके हैं और मुझे पूरा यकीन है कि आपके जोश और रफ्तार में कमी नहीं आई है अब तक। अभी तक मतलब लिटरली वही फील आ रहा है ना कि नॉर्मल ही है, तो कुछ है ही नहीं है। लेकिन बस मुझे एक ही चीज नहीं समझ आ रही कि आप लोग की संख्या मतलब जैसे शुरू के दस मिनट में इक्कीस बाईस सौ थी और वह इक्कीस बाईस सौ की संख्या अभी तक ऐसा वही स्थिर है, तो क्या मतलब आप लोग, चलो अब इस पे क्या ही बोले हम, खैर कोई ना, आइए अगले बढ़ते हैं। लाइक वाइक ठोक दीजिएगा अपने हिसाब से। चलो आगे सवाल बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे। पीओ बनूं या क्लर्क? अरे इतना छोटा, गुड्डन भैया हमारे पूछ रहे थे कि पीओ बनूं या चेयरमैन। हम क्या चेयरमैन कभी तक एग्जाम नहीं होता, वरना आप सबसे पहले चेयरमैन ही बनते। तो यहाँ पे कितना आ गया, 105 आ गया, ठीक है जी। नौ बटे तीन, देखो स्क्वायर रूट तो नौ ही होगा, नौ बटे तीन का मतलब तीन होगा, चौदह गुणे तीन कितना आएगा, बयालीस आ जाएगा, और इसमें घटेगा कितना, सेवनटीन, यही आंसर रहा। तो 147 में 17 घटाएंगे तो वैल्यू 130 आएगी, ठीक है जी, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर रहा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, हाँ अगला आपकी स्क्रीन पे है, इसमें भी थोड़ा सा जोश दिखाना है आप लोग को, ठीक है। बहुत जबरदस्त भाई, शानदार। <clears throat> हम्म तो कितना लिखा गया भाई ये नंबर, ये कितना दिख रहा है, 120, कहो हाँ। 120 में 80 घटाओ कितना दिख रहा है, 40, सही बात, 40 दिख रहा है। 40 और 240 का डिफरेंस कितना होता है, माइनस का 200 होता है, और 14 गुणे 15 कितना होता है, 210। तो क्या नंबर 10 दिख रही है आपको, ऑप्शन दो दिख रहा है ना, कोई बात नहीं, दिखना चाहिए, अगर नहीं दिख रहा है तो दिखना चाहिए।
हम्म देखो रिमझिम चौरसिया इतना ताबड़तोड़ आंसर कर रहा है भाई, क्या कर रहे हैं आप लोग। अभी इस जगह पे A square minus B square लगाओ, सबसे बेहतरीन जल्दी जवाब मिलेगा। यहां पे A square minus B square लगाओ तो होता क्या है, ए प्लस बी एक ब्रैकेट में, दूसरे ब्रैकेट में ए माइनस बी, यही होता है ना। तो ए प्लस बी करेंगे जवाब कितना आएगा 71, ए माइनस बी करोगे जवाब कितना आएगा 9। तो आराम से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, नौ एक कम नौ, नौ गुणे सात तिरसठ, और इसमें ऐड कितना करना, तेरह का स्क्वायर एक सौ उनहत्तर, ऐड कर दो, नौ नौ अट्ठारह, छह तीन नौ एक दस, छह और एक मिलके सात, तो सेवन जीरो एट कहीं दिख रहा है, नहीं दिख रहा, छह तीन नौ एक दस, छह एक सात और एक मिलके आठ हो गया, माफ करिएगा एट जीरो एट दिखना चाहिए, option number four correct answer. ठीक है, अगला क्वेश्चन। अबे कैसे खड़े खड़े मतलब दस दस सेकंड में चटकाने सारे सवाल, हम बैठ जाते हैं तो तुमको लगता है कि ठीक है आराम से कर लेंगे, अब कोई बात नहीं। अच्छा यूनिट डिजिट चटका दिया, अरे दादा आठ पाँच छः जीरो, यहाँ पे भी यूनिट डिजिट अलग अलग है भाई, तो अगर हम यूनिट डिजिट के हिसाब से चलें तो चार मिलेगा और उधर एक, चार एक पाँच, भाई इसका आंसर तो option number B correct answer है, है ना, बिल्कुल सही बात। यूनिट डिजिट ही लगाओ यहाँ पे, आठ का स्क्वायर कितना होता है बोलो, चार, यहाँ पे जीरो, नौ का स्क्वायर एक, आखिरी अंक कितना आएगा पांच। एकमात्र ऑप्शन ऐसा जिसमें कि लास्ट डिजिट पांच दिख रही है, क्योंकि पांच का स्क्वायर रूट लोगे ना तब भी पांच ही आएगा। अगला क्वेश्चन सोलह, ठीक है ना, यही आ रहा है, बोलो यही आ रहा है ना। क्या किया मैंने, 750% यानी पंद्रह बटे दो, ठीक है, दो से कैंसिल किया ग्यारह, यानी यहां पे इस पूरे पोर्शन का, इस पूरे पोर्शन का जो आखिरी अंक आया वो पांच आया। अभी तीन में पांच घटाओगे तो इस पूरे पोर्शन का जो आखिरी अंक आएगा, तेरह में पांच घटाओगे आठ आएगा। इस साइड लिखा है एट एक्स बराबर, और यहां पे नंबर कुछ भी होगी, लास्ट डिजिट एट है। अब आठ मतलब आठ में किस नंबर का मल्टीप्लाई करें कि आठ आ जाए। आठ में चार का मल्टीप्लाई करोगे बत्तीस दो आता है, आठ में आठ का मल्टीप्लाई करोगे चार आता है, आठ में दो का मल्टीप्लाई करोगे छह आता है, आठ में जीरो का मल्टीप्लाई करो जीरो आता है। आठ में एकमात्र संख्या ऐसी है जिसको मल्टीप्लाई करने पे आठ आता है। कहानी हो गई खत्म भैया, बोलो जय हिंद जय भारत। यूनिट डिजिट भी है ना, यूनिट डिजिट भी एक बेहतरीन ऑप्शन होता है, इसमें कोई दो राय नहीं। अब आइए शुरुआत करेंगे हम लोग अपना जो मेन कोर्स है, है ना, अभी स्टार्टर था ये, तो शुरू करते हैं ताबड़तोड़ अंदाज में। पहला क्वेश्चन जो है वो आपके डेटा इंटरप्रिटेशन से। हाँ, कल वाले डीआई इसी टाइप में कुछ चार्ट था, तो कल वाली जो डीआई थी ना, वो बेसिकली क्या थी कि वो आपकी SBI Clerk मेंस की डीआई थी, है ना। तो सवाल तो सॉल्व हुए, लेकिन वो प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं थी, वो एक ऐसा बस रख दिया गया था, थोड़ा सा आपको मानसिक दबाव हो जाए हल्का सा। तो वो कल वाली डीआई SBI Clerk मेंस की थी, मतलब क्वेश्चन सॉल्व हो रहे थे, टाइम कंज्यूमिंग, जो मैंने प्रोसेस बताया था वैसे ही सॉल्व हो रहे थे, लेकिन वो टाइम कंज्यूमिंग थे, है ना। खैर अभी इस डीआई पे फोकस करते हैं। इस डीआई पे देखा जाए तो बहुत ही नॉर्मल है। कहा गया number of students in six different institute, तो नंबर ऑफ स्टूडेंट दिए गए हैं, तो कुछ है ही नहीं इसमें। मार्च, अच्छा ये देख लेना, मार्च 2020 का डेटा है ये। मार्च 2020 में इतने स्टूडेंट्स हैं। अब सवाल पे आते हैं, क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे रहा। अभी ये नॉर्मल सवाल है, बहुत तेजी के साथ खींचना है इसको, कोई बात नहीं बेटा, दो घंटे का सेशन है आज। हाँ तुम्हें क्या लगा एक घंटे का है क्या? अरे मैराथन चल रही है भाई, हाँ दो दो घंटे, कल भी एक घंटे चालीस मिनट का सेशन था, आपने देखा ही नहीं ध्यान से, है ना। तो अभी क्या बोला जा रहा है यहाँ पे <clears throat> कि जो आर वाले स्टूडेंट हैं, है ना, आर के जो स्टूडेंट हैं वो कितना परसेंट ज्यादा है कहां से, एस वाले स्टूडेंट से। आर के स्टूडेंट कितने लिखे हैं, आपने कहा गुरुजी 400, एस वाले कितने लिखे हैं, आपने कहा गुरुजी 320। मेरे प्यारे दोस्तों जरा इनका रेशियो बताएं आप कितना दिख रहा है, तो आप यहाँ पे रेशियो, या आप रेशियो छोड़ो, कितना ज्यादा पूछा गया ना, तो आप ये देखो कितना ज्यादा दिख रहा है। आपने कहा गुरुजी 80, कितने पे भाई, तो आपने कहा 320 पे, तो बताइए 100 पे कितना। क्या ये आठ गुणे चार यानी एक बटे चार दिख रहा है? एक बटे चार का मतलब 25% होता है, कहो हाँ, बिल्कुल सही बात। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं जल्दी भाई, फटाफट से सभी छात्र इसका आंसर करेंगे। नॉर्मल क्वेश्चन से है, कोई इसमें दो राय नहीं, सवाल नॉर्मल है तो चटकाओ उसी अंदाज में जैसा अभी सिंप्लीफिकेशन में परफॉर्म कर रहे थे आप। ये मत करना कि नहीं नहीं गुरुजी मैं तो बस खाली सिंप्लीफिकेशन करता हूं, फिर मैं चाय पीने चला जाता हूं, फिर सो जाता हूं। सवाल पे फोकस करते साथियों, कहा गया कि अप्रैल यानी कि देखो मार्च 20 का डेटा है, अभी अप्रैल 20 की बात कर रहा है ये, तो कहा गया क्यू और यू में, ठीक है जी, इन अप्रैल 20 जो क्यू और यू में 50 और 60 ज्यादा प्रीवियस मंथ से, ठीक है। Then find total number of student Q and U in April 20। भाई कुछ नहीं सवाल में, मुझे पहले क्यू और यू का टोटल बता दो। क्यू और यू का टोटल, तो क्यू पे कितने हैं 250, यू पे कितने हैं 240, जरा ऐड करना इनको, तो आप कहेंगे 25 और 24 मिलके उनचास हुआ यानी 490। और इसमें क्या हुआ कि ज्यादा कितने लोग ज्यादा पढ़ रहे हैं, 50 और 60 यानी 110 लोग ज्यादा पढ़ रहे हैं, ठीक है जी। तो 0 9 1 10 4 1 5 और 1 मिलके 6 यानी 600 इस सवाल का जवाब रहा, ऑप्शन नंबर 3 करेक्ट आंसर। अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं भाई। सवाल नॉर्मल है, बिल्कुल सिंप्लीफिकेशन ही समझो इनको। एवरेज बताना है पी क्यू एस का, ये डीआई इसलिए इतनी नॉर्मल है क्योंकि कल वाली डीआई काफी तकलीफ दे दी थी आपको, तो मैंने टीम को बोला कि भैया क्या डाल दिए थे, तो उसने बोला गुरुजी मेंस का डाल दिया था। मैंने हमने पूछा एग्जाम चार दिन के बाद है तो तुम मेंस का है डाल दिए थे, तो उसने कहा ठीक है गुरुजी प्रीलिम्स वाला ही डालते हैं। हम कहे ठीक है। तो पीक्यूएस पे आते हैं भाई, तो क्या बोला गया, इनको ऐड करना पांच दो सात, और यहाँ पे आते हैं दो, सात और दो मिलके नौ हुआ, एक और दो मिलकर के तीन, तीन और तीन मिलकर के छह, तो टोटल जोड़ने पे छह सौ नब्बे आता है, तीन से डिवाइड करेंगे जवाब आएगा दो सौ तीस। कहो हाँ, दो सौ तीस करेक्ट आंसर रहा, बहुत बढ़िया। अगले क्वेश्चन पे क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, बस यही रफ्तार मेंटेन होनी चाहिए भाई जो अभी आप मेंटेन किए हैं, शाबाश। ठीक है, कहा जा रहा है कि जो टी में पढ़ने वाले बॉयज हैं वो साठ ज्यादा हैं जो लड़कियां उसमें पढ़ती हैं, तो आपको नंबर ऑफ गर्ल्स बताना है टी में। अच्छा जी, अच्छा टी में अगर आप फोकस करें तो टोटल नंबर कितना दिख रहा है एक सौ अस्सी, यानी कि बॉयज प्लस गर्ल्स का जो नंबर है वो एक सौ अस्सी है। फिर बोला गया क्या कि भाई बॉयज जो है वो साठ ज्यादा है, यानी बॉयज माइनस गर्ल्स दिया गया साठ के बराबर। गर्ल्स का नंबर चाहिए, दोनों घटा के आधा कर दो, यानी एक सौ अस्सी माइनस साठ डिवाइड बाई दो। अगर बॉयज चाहिए होता तो जोड़ के आधा करते, गर्ल्स चाहिए तो घटा के आधा कर दो। अठारह में छह घटाया, बारह का आधा हो गया छह, यानी जवाब आ गया साठ के बराबर। बोलो जय हिंद जय भारत। अगला क्वेश्चन आखिरी, ऐसे रफ्तार होनी चाहिए डीआई में। हाँ, खाली लेवल लेवल करने से काम नहीं चलेगा, ध्यान रखिएगा साथियों। बहुत बढ़िया कर रहे हैं आप लोग, जबरदस्त। हम्म, लिटरली बता रहे हैं, जब से मतलब अभी थोड़ी देर पहले मैंने चर्चा की थी है ना अपने सालों की, तो हमारे साले जो हैं बड़े खुराफाती हैं। अब संयोग की बात देखिए कि मतलब मैंने फिल्म देखी एक एनिमल है, तो संयोग देखिए, मतलब इसको संयोग क्या मतलब बड़े बुजुर्गों को मतलब कोई पाप कर्म रहा होगा जो हम अपने सालों के साथ पिक्चर देख लिए, मतलब कोई बुरा काम किए होंगे तभी देख लिए। अब वो पिक्चर देखने के बाद उनकी निगाहें मतलब अलग अंदाज में हमको देखती हैं, है ना। उनको ऐसा लगता है कि मतलब हम साजिश कर रहे हैं उनके मतलब अपने पिता, मतलब उनके पिताजी जो है मतलब हमारे, हम भी पापा ही कहते हैं, तो उनको ऐसा लगता है कि मतलब हम भी साजिश वाजिश कर रहे हैं, उनका बिजनेस जो है वो हड़पने वगैरह कोशिश कर रहे हैं। तो वो भी बड़ा अंदाज, बड़ा बड़ा अजीब अंदाज में देखते हैं, है ना। फिल्म देख रहे हैं तो पंद्रह मिनट बाद जब पहले पंद्रह बीस मिनट में ही सीन आ गया था वो जीजा वाला, है ना, जब उसकी बहन कह रही थी माफी मांगो माफी मांगो, है तुम्हारे जीजा है माफी मांगो, तो कह रहा माफी नहीं मांगेंगे। तो बड़ी मतलब विषम परिस्थिति थी उस टाइम। और फिल्म देखने के बीस मिनट बाद हम बोले ठीक है यार मेरा मन नहीं कर रहा है, मुझे जाने दो, अब हम जा रहे हैं, मेरी क्लास है सुबह। अरे जीजा आपकी क्लास तो मतलब साढ़े बारह बजे, ऐसे कैसे मतलब कह रहे हो आप, साढ़े बारह बजे आराम से सो जाना।
हम कहे यार तो बहुत हम दब के मतलब पिक्चर देखे हैं वो वाली, तो ऐसे तो हैं हमारे। <clears throat> चलो फिलहाल आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे क्या बोला गया कि रेशियो जो दिया गया साथियों वो लड़कियों और लड़कों का दिया गया ये, और कहा जा रहा है लड़कों की संख्या बताएं। तो भाई अगर लड़की और लड़के, वो गर्ल्स टू बॉयज, तो बॉयज यहाँ पे कितने होंगे दो, तो आप लिखेंगे कितना टू बाई फाइव। और कौन सा इंस्टीट्यूट बोला गया आर, तो भैया आर में बच्चों की संख्या देख लो चार सौ लिखा गया। चार सौ का मतलब क्या हुआ, पांच अठे चालीस, आठ दूनी सोलह, यानी जवाब एक सौ साठ के बराबर। भैया ऑप्शन नंबर पांच, मेरी कोई गलती नहीं है, एक सौ साठ ही आएगा, मेरी कोई गलती नहीं है। हाँ उस वाले कैरेक्टर में चले गए ना, तो मतलब उसके बाद से हम लगातार नहीं नहीं मेरी कोई गलती नहीं है, यही आ रहा था, क्या करें अब। हाँ क्या एक सौ साठ आ रहा है, नहीं मतलब यही आ रहा है, अब गलती से मतलब क्या बोल रहे हैं, मेरी गलती नहीं है, एक बार देख लो फिर से भाई एक सौ साठ ही आ रहा है, अब क्या करें। तो ये वाला सीन हो गया था भाई साहब, मतलब कुछ भी क्या ये पानी है, नहीं हाँ लग तो पानी ही रहा है, अब आप ही बताएं मतलब क्या है इस टाइप में। चलो खैर अगले सवाल बढ़ते हैं हम लोग, नेक्स्ट पे आते हैं। आ जाओ भाई इसके स्लेट पे आ जाते हैं हम लोग, दो मिनट का टाइम दे रहे हैं आपको इस पे। <coughs> चलो भाई आते हैं इस पे। <clears throat> बेटा पेपर बैलेंस बनता है, कुछ आपको बहुत आसान मिलेगा, कुछ आपको ऐसा मिलेगा कि वही आपको बाहर का रास्ता भी दिखा सकता है। तो आसान मुश्किल सब एक साथ ही होता है, मसला ये होता है कि आप पैंतीस में पैंतीस कर पा रहे हैं कि नहीं, है ना। चलो सवाल पे आते हैं भाई, ज्यादा दिमाग ना लगाओ। चलो बहुत जबरदस्त। <clears throat> हो जाएगा भाई, डन, बहुत बढ़िया। अंजू तिवारी ने सबसे पहले, सागर ने बोला डन, अंजू ने बोला है डन, आरती ने बोला डन, ठीक है, अमृत चौरसिया ने बोला डन, बहुत जबरदस्त।
ठीक है भाई, समय समाप्त होता है, <clears throat> हो जाएगा, मुझे ऐसा लग रहा है नॉर्मली सवाल दिख रहा है, तो इसमें तो कुछ दिया ही नहीं, तो डायरेक्ट डेटा देता चला जा रहा है यार। <clears throat> मतलब अभी दो मिनट में जो मैंने पढ़ा है उसमें तो डायरेक्ट सब कुछ दे ही दिया। इसने बोला कि भाई about the number of passenger travelling by using Mumbai local metro, लो, नहीं लोकल ट्रेन। अच्छा जी, दिल्ली वाले ट्रेन को मेट्रो ही ज्यादातर, मतलब लोकल शब्द आया तो मेट्रो ही जबान पे निकलता है। फिलहाल यहाँ पे क्या बोला गया कि सोमवार की बात की जा रही है ना, सोमवार की बात की गई और ये कहा गया कि सोमवार को ट्रेवल करने वाले जो लोग हैं उनकी संख्या है सत्रह हजार पांच सौ, है ना। सोमवार को जो ट्रेवल करने वाले लोग हैं वो है सत्रह हजार पांच सौ। फिर बोला गया number of people travel by Mumbai local train. अब इतनी गजल लिखने क्या जरूरत है यार, आगे दिन बोलो ना, ट्यूसडे, हाँ ये बोलो काम की बात, वो तो पता है कि मुंबई लोकल ट्रेन में ही ट्रेवल कर रहे हैं। तो ट्यूसडे के दिन क्या बोला जा रहा है कि वो दो सौ चालीस ज्यादा है, ट्वाइस द नंबर ऑफ, ठीक है, फिर वही गजल लिखा, प्रीवियस डे, ठीक है जी, यानी इसके दो गुने से, यानी सत्रह पांच सौ के दो गुने से फिर कितना बोला जाता है, दो सौ चालीस ज्यादा है। तो अगर इसको कैलकुलेट करो तो क्या बोलोगे आप, सत्रह दूनी चौंतीस एक पैंतीस, है ना, साढ़े सत्रह का डबल करोगे पैंतीस हजार हो जाएगा। अभी साढ़े सत्रह हजार था, डबल करोगे पैंतीस हजार होगा, और पैंतीस हजार दो सौ चालीस है ना, तो इसको क्या बोल सकते हैं हम लोग कि पैंतीस हजार दो सौ चालीस ऐसा बोल सकते हैं, ठीक है। फिर बोला गया कि <clears throat> वेंसडे को जो ट्रैवल करने वाले लोग हैं, वेंसडे को जो ट्रैवल करने वाले लोग हैं वो एवरेज हैं मंडे और ट्यूसडे एक साथ का। अच्छा भाई, इन दोनों का एवरेज निकालना है तो अलग से साइड में निकाल लो भाई। तो एक काम करते हैं, पांच और दो मिलकर के लास्ट में सात सौ चालीस आएगा, और पैंतीस और दस जोड़ो पैंतालीस, पैंतालीस और सात मिलकर के बावन, इसका आधा कर दो तो ये वैल्यू कितनी आएगी, छब्बीस सैंतीस जीरो, छब्बीस सैंतीस जीरो ये आ जाएगी, है ना। वेंसडे को जो है वो एवरेज है मंडे और ट्यूसडे का, ठीक है। फिर अभी थर्सडे की बात की गई तो ये तो आपने निकाल लिया होगा, इसको हटा ही देते हैं, अब तो एवरेज तो जोड़ ही लोगे, एवरेज तो निकाल ही लोगे भाई, दोनों को जोड़ के आधा करना है। अभी थर्सडे पे फोकस करते हैं, कहा गया तीन सौ पचास कम है फ्राइडे के कंपेयर में, है ना, फ्राइडे के कंपेयर में तीन सौ पचास कम है, यानी अगर ये x है तो ये हमारा x माइनस तीन सौ पचास है, ऐसा बोला गया। फिर कहा जा रहा है कि ये भी देखा जा रहा है कि <clears throat> it's also known that number of passenger from Monday to Friday, तो मंडे और फ्राइडे का टोटल जो है वो पांच गुना है वेंसडे का। अच्छा जी, तो एक काम करते हैं साथियों, इन सबको हम ऐड करते हैं, है ना, इन सबको हम ऐड करते हैं, या फिर यूं कहें कि अगर ये पूरा जो टोटल है वो वेंसडे वाले नंबर का पांच गुना है तो इसका मतलब ऐसे सोचो, सोच के देखो जरा, अगर ये पूरा जोड़ करके पांच आ रहा है और उसमें ये एक है, तो इसका मतलब इनको जोड़ करके चार आना चाहिए। कहो हाँ, अगर ये पूरा जोड़ करके पांच है और उसमें ये एक है, तो इसका मतलब अगर इसको हटा दें तो इनको जोड़ करके चार आना चाहिए, इसको जोड़ने पे एक आना चाहिए। तो क्या देखो सरल करने का तरीका बता रहे हैं, बाकी आप अपने हिसाब से जोड़ के पांच गुना कर लेना इसका, वो भी आंसर आ ही जाएगा, उसमें कोई दो राय नहीं। बाकी थोड़ा दिमाग अगर आप लगाएं तो ये अगर जोड़ने पूरा पांच आ रहा है, इनको पूरा जोड़ने पांच आ रहा है, जिसमें ये वेंसडे हमारा एक है, तो हम इन दोनों इन दोनों को जोड़ दे तो चार आना चाहिए और ये पूरा नंबर हमारा एक होगा। तो क्या हम इनको जोड़ करके डिवाइड बाय इतना करके इसे फोर रेशियो वन कर दे क्या? रॉन्ग हो गया। वेंसडे मंडे ट्यूसडे वेंसडे है, रॉन्ग हो गया। कहां रॉन्ग हो गया भाई? वेंसडे वाला मंडे एंड ट्यूसडे टुगेदर, कहां कहां रॉन्ग हो गया भाई? वेंसडे का जो नंबर है वो एवरेज है मंडे ट्यूसडे, कहां रॉन्ग हो गया? लास्ट वाली लाइन से गलत हो गया। लास्ट वाली लाइन क्या है? Five times the number of travellers on Wednesday, Monday to Friday five times, एक second, number of people who travels on Friday, नहीं, number of people who travels on Thursday 350 less than number of people who travels on Friday. यार सही तो लिखा है यार, हैं? नहीं कहाँ कहाँ गलती हुई? मुझे तो गलती दिखी नहीं रही, तुम लोग तो अजीब छीछा लेदर कर रहे हो जबरदस्ती। छब्बीस तीन सत्तर सही तो है यार, तुम लोग बेवजह काम कर रहे हो। चलो एक काम करें, सब जोड़ के एक्स की वैल्यू निकाल देते हैं, ठीक है जी, सबको जोड़ के एक्स की वैल्यू निकाल दो, बस कहानी खत्म होगी। आइए आगे बढ़ते हैं, देखो जरा ध्यान से। तो एक काम करते हैं, सबको हमें जोड़ना है ना, इन सबको जोड़ जोड़ना है, तो एक काम करते हैं, जोड़ो जरा जीरो, एक काम करते हैं लिख लो यार, हाँ बेमतलब का ये लिखा तो है, इसे जोड़ो ना, लिख देते हैं एक बार। सत्रह पाँच सौ प्लस पैंतीस दो सौ चालीस, ठीक है, प्लस छब्बीस तीन सौ सत्तर प्लस इन दोनों को जोड़ो, प्लस टू एक्स माइनस तीन सौ पचास बराबर क्या लिखा गया, इसका पांच गुना, पांच मल्टीप्लाइड बाई छब्बीस तीन सौ सत्तर। तो हम जो अभी आपको बता रहे थे ना, वो यही बता रहे थे। एक काम करो, इसको इस साइड लाके फेंक दो, तो कितना होगा, चार मल्टीप्लाइड बाई छब्बीस तीन सौ सत्तर। भाई इसको इस साइड लाके घटा दिया मैंने, यही चीज हम बार बार अभी बोल रहे थे। अब इनको आपस में ऐड कर लो, ठीक है ना, तो पाँच सौ दो सौ चालीस जोड़ो, सात सौ चालीस होगा। सात सौ चालीस में तीन सौ पचास घटा दो, सात सौ चालीस में तीन सौ पचास घटा दो, कितना आएगा, जीरो, चौदह में पाँच नौ और छः में तीन तीन, तीन सौ नब्बे, है ना। तो कुल मिला के ये नंबर, ये नंबर और ये कितना आ गया हमारा, तीन सौ नब्बे।
ठीक है, तो नंबर मैंने पहले लिख लिया तीन सौ नब्बे और जोड़ ही तो रहे हैं सबको, हाँ सत्रह और पैंतीस मिल करके बावन होगा, पैंतीस सात बावन, ठीक है, बचा कितना, प्लस का टू एक्स, ठीक है, इतनी नंबर आई है। अब टू एक्स की वैल्यू इसको मल्टीप्लाई कर लो, सत्तर गुणे चार दो सौ अस्सी होता है, यानी अस्सी, दो कैरी, चार तीन बारह और दो मिल करके चौदह, एक कैरी, छब्बीस गुणे चार एक सौ चार, एक मिल के एक सौ पाँच। देख लेना यार, बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन, इतना कैलकुलेशन करने का मन नहीं करता। बावन तीन सौ नब्बे घटा दो इसमें से, जीरो आठ में नौ, अठारह में नौ, नौ तीन, तीन में तीन जीरो, ठीक है, एक सौ पाँच में तीन यानी पाँच में दो तीन, दस में पाँच पाँच, ठीक है, ये टू एक्स की वैल्यू रही। तो टू एक्स की वैल्यू इतनी आई है ना, तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, अगर हम एक्स की वैल्यू लिखें यहाँ पे तो कितनी होगी, बीस मिनट हो गया ना, हाँ ठीक है कोई बात नहीं। एक्स की वैल्यू कितनी होगी, तुम क्या मतलब छोड़ दिया करें क्या, ना किया करें हम कैलकुलेशन, ना किया करें कैलकुलेशन ना, छोड़ दिया करें तुम्हारे लिए, वो ज्यादा बढ़िया रहेगा। एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, छब्बीस, <clears throat> ठीक है जी, एक यानी कितना आएगा यहाँ पे पांच, फिर यहाँ पे कितना आ जाएगा, दो से डिवाइड करने पे पैंतालीस, छब्बीस पांच सौ पैंतालीस आ रहा है, ठीक है ठीक है, छब्बीस पांच सौ पैंतालीस। स्क्रीन के सामने कैलकुलेशन करने में हाँ अजीब लगता है, इसमें कोई दो राय नहीं, हाँ इतनी <laughs> स्क्रीन पे कैलकुलेशन करने में अजीब लगता है, उसमें कोई दो राय नहीं, लेकिन फिर भी हम ये कोशिश करते हैं कैलकुलेशन करके दिखा दें आपको, छोड़ते नहीं कैलकुलेशन, बहुत रेयर ही होता है जब आपको हम कैलकुलेशन के लिए छोड़ दें, ठीक है। तो हो गया भाई, सब सब कुछ आ चुका है। एक्स की वैल्यू छब्बीस पाँच सौ पंचानवे, यानी ये नंबर छब्बीस पाँच सौ पंचानवे आ चुकी है। अगर ये छब्बीस पाँच सौ पंचानवे है, इसमें से तीन सौ पचास घटाओगे तो ये हमारा दो सौ पैंतालीस आएगा, यानी छब्बीस दो सौ पैंतालीस ये हो गया, छब्बीस दो सौ पैंतालीस, ठीक है। चलो खैर कोई दिक्कत नहीं है, कैलकुलेशन हो चुकी है। तो यहाँ पे डीआई भी कंप्लीट हुई, केसलेट भी कंप्लीट हुआ। अब मूव करते हैं अर्थमेटिक की तरफ, ठीक है। तो पहले आ, हाँ दस क्वेश्चन पूरा आज तो पूरा करेंगे हम, हाँ आज पूरे क्वेश्चन किया जाएगा, दो घंटे का सेशन हो चाहे ढाई घंटे का सेशन हो, चाहे दो घंटे का हो चाहे ढाई घंटे का। अब जिसको ये हो कि खाली टाइम में बैठ, मतलब अभी पांच तारीख को एग्जाम है, देखो <clears throat> अभी आपका एग्जाम है, अब आपके ऊपर डिपेंड करता है, या तो नहीं तो सवाल हो चुका ना, ये तो कर ही लिया आपने, ये कर लिया, अभी यहां पे शुरू करते हैं। तो एग्जाम है आपका, ठीक है जी। इसाक इसाक सिंह कह रहे हैं गलत, क्या गलत, क्या गलत हुआ भाई? छब्बीस एक सौ पंद्रह, छब्बीस पांच पैंतालीस, छब्बीस पांच सौ, छब्बीस तीन सत्तर। चलो ठीक है भाई, अब आप कैलकुलेट कर लेना, ठीक है ना। छब्बीस पांच सौ पैंतालीस आएगा गुरुजी, छब्बीस पांच सौ पैंतालीस आएगा। चलो ठीक है, हो सकता है मुझसे कैलकुलेशन मिस्टेक हुई हो, हो सकता है मुझसे कैलकुलेशन मिस्टेक हुई हो। छब्बीस एक सौ पंचानवे आएगा, कोई बात नहीं, आप आराम से चेक कर लेना। It may be possible calculation mistake हो, क्योंकि मेरे पास जगह भी नहीं उतनी कि हम आपको, हाँ उतनी जगह भी नहीं, तो एक बार आप अपने हिसाब से एक बार कैलकुलेट कर लीजिएगा, ठीक है। कोई बात नहीं, छब्बीस पांच सौ हो सकता है छब्बीस पांच सौ पैंतालीस मैंने आपके सामने कैलकुलेट, हो सकता है गलती हुई हो, ठीक है। अब देखो दूसरी चीज जो हम आपको मेन बताने वाले थे वो सुनो। देखो एक ऑप्शन तो ये है कि अभी इसके बाद आप सेशन स्किप करें, जा करके अपना फिर कुछ अलग काम करना शुरू करें, और फिर उससे होगा कि पांच दिन बाद एग्जाम है और आपके अंदर नेगेटिव विचार जो है ना, यार मेरा स्कोर नहीं आ रहा है, मेरा ये हो रहा है, वो ज्यादा हावी होने लगेगा। दूसरा ऑप्शन ये है कि आप मेरे साथ जुड़े रहो लास्ट तक, चीजें आपकी रिवाइज होती रहेंगी, है ना, वो ज्यादा इंपैक्टफुल होगा। अब आप अपने मर्जी के मालिक हैं। चलिए शुरू करते हैं। सही कैलकुलेशन है। चलो भाई, कुछ लोग छब्बीस पांच सौ पैंतालीस बता रहे हैं, छब्बीस पांच सौ पंचानवे लिख गए, छब्बीस पांच सौ पैंतालीस ही लिखा है मैंने, बाकी आप चेक कर लेना। अब इनको उड़ाओ ना भाई, अब इनको उड़ाओ। सारे क्वेश्चन करें, फिर से कह रहे हैं पचपन क्वेश्चन है, डीएस भी है, क्यू वन क्यू टू भी है, अर्थमेटिक भी है, सब कुछ करना है, टाइम चाहे जितना लगे, टाइम का लोड नहीं है बिल्कुल भी, ठीक है जी। ए ने क्या है कि कुछ पैसे इन्वेस्ट किए, छह महीने के बाद बी ने ज्वाइन किया, ए के तीन गुना अमाउंट के साथ, ठीक है, फिर ठीक है ए के तीन गुना अमाउंट के साथ, फिर उसके बाद कहा गया total profit earn by both of them इतना है। यार सवाल में तो कुछ है ही नहीं है, आपसे ये बोला गया कि ए और बी दो लोग हैं, ठीक है जी, और बी ने ए का तीन गुना जमा किया है ए के कंपेयर में, यानी अगर ये एक रुपए जमा करता है तो ये तीन रुपए। अगर हम टाइमिंग की बात करें तो छह महीने के बाद बी आ रहा है, यानी बी का पैसा छह महीने लगा रहेगा और ए का पैसा बारह महीने। और अब अगर यहाँ पे रेशियो हम लोग देखें तो छह से कैंसिल करोगे तो ये नंबर दो आएगी, यानी जो पूरा प्रॉफिट बटेगा वो हमारा दो और तीन के रेशियो में बटेगा। बिल्कुल सही बात, दो और तीन के रेशियो में। अब कहा जा रहा है साथियों की जो टोटल प्रॉफिट है, प्रॉफिट अर्न, वो टोटल इतना है, है ना। आपसे कहा जा रहा है difference between the profit share between A and B. तो भाई टोटल प्रॉफिट कितना दिख रहा है, पांच, पांच यूनिट की वैल्यू इतने के बराबर, पांच यूनिट की वैल्यू सोलह चार सौ अस्सी, तो एक यूनिट कितना आएगा, पांच गुणे तीन पंद्रह, पांच दूना दस, पांच गुणे नौ पैंतालीस, पांच छंग तीस, एक यूनिट की वैल्यू तीन हजार दो सौ छियानवे रुपए। ऑप्शन नंबर दो करेक्ट आंसर रहा। भाई डिफरेंस भी तो एक ही यूनिट का है ना, वन यूनिट का डिफरेंस है, खत्म कहानी। अगला सवाल, अर्थमेटिक बहुत तेजी के साथ कर सकते हैं आप लोग, अभी स्कोर बूस्टर में अपना अर्थमेटिक ही चल रहा है, और किसी को अगर अर्थमेटिक में दिक्कत है तो हम फिर से कहेंगे अपना दक्ष प्रीमियम स्टार्ट हो रहा है 10 जनवरी से, बेहिचक बेझिझक ज्वाइन कर लेना, 7 महीने हम लोग पढ़ेंगे कंप्लीटली, ठीक है। एबीसी काम को पूरा करने में इतने दिन का समय लेते हैं, ए और बी, ठीक है जी, ए और बी 60% काम कितने टाइम में करेंगे, जरा ध्यान से देखें। ए और बी आज SBI Clerk वाले बैच में टाइम एंड वर्क भी वर्क ही स्टार्ट हुआ है। 12 15 5 बोला गया ना, तो 12 दिन 15 दिन और 5 दिन, इतने दिन में करते हैं। टोटल वर्क मान लो कितना आएगा 60, 12 पंचे 60, 5 15 गुणे 4 60, 5 गुणे 12 60, ठीक है। आपसे ये कहा जा रहा है कि <clears throat> ए और बी मिलकर के काम करना चाहते हैं, काम का 60% हिस्सा करना चाहते हैं, टोटल काम 60 है, इस काम का 60% कितना होगा, आप कहोगे मात्र 36 यूनिट, इतना काम करना चाहते हैं। कौन करना चाहता है भाई, ए और बी मिल करके। तो time taken by A and B कितना हो जाएगा, आप कहोगे 36 यूनिट काम करना है, ए बी मिल करके 5 प्लस 4 कितना आएगा 9, तो जवाब आ गया 4 दिन। तो इस सवाल का जवाब कितना रहा साथियों, 4 दिन में ये पूरा 60% वर्क कंप्लीट कर देंगे, बिल्कुल सही जवाब। आइए इस क्वेश्चन पे, टोटल मार्क, टोटल जो ऑब्टेन्ड मार्क है उसका टोटल जो वो मार्क उसको मिल रहा है उसको डिवाइड करना है टोटल मैक्सिमम मार्क से। जैसे अगर आपसे कहें कि पहली परीक्षा में कितना स्कोर रहा, 85% ऑफ 1200, कितना स्कोर आएगा बताना जरा। तो अगर हम 8500 ऑफ 1200 निकालते हैं तो कितना नंबर आ जाएगा भाई, आप कहेंगे 12 पंचे 60, ठीक है जी, और 6 कैरी 12 अट्ठे 96 और 6 मिलकर के 102, यानी कि उसका पहली परीक्षा में इतना स्कोर रहा। 70% जिसका मैक्सिमम मार्क 800 है, 70% जिसका मैक्सिमम मार्क 800 है, यानी इसका स्कोर कितना आएगा, आपने कहा 560। टोटल स्कोर कितना हो गया साथियों, आपने कहा 1580। मैक्सिमम मार्क कितना है दोस्तों, आपने कहा 1200 और 800 मिलकर के 2000 है ना, और डिवाइड बाय मल्टीप्लाइड बाय 100, तो ये तीन जीरो तीन जीरो कैंसिल, 158 को 2 से डिवाइड करोगे आप तो दो गुणे सात चौदह होगा और दो गुणे नौ अठारह, तो ओवरऑल जो परसेंटेज आ गया साथियों वो 79% रहा। सबका आंसर आ चुका 79, शाबाश। <clears throat> एलिगेशन ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा, एलिगेशन ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा। लो जी एलिगेशन से भी देख लो, एक प्रोसेस तो ये रहा।
एलिगेशन लगाओगे आप ये कहोगे कि भाई मैक्सिमम मार्क कितना है 1200, दूसरे वाले की क्वांटिटी कितनी है 800। हमने कहा पहले वाले में 85% पाता है, दूसरे वाले में 70% पाता है, पूरे वाले में कितना पाएगा मुझे नहीं पता। अब इसको घटाओगे, यहाँ पे नंबर मिलेगी, यहाँ पे नंबर मिलेगी, इनका रेशियो आप, इनका रेशियो, इनका रेशियो आपस में बराबर करोगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करके एक्स की वैल्यू निकालोगे, जो ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा। करके चेक कर लेना, ठीक है ना, करके चेक कर लेना, टाइम कंज्यूमिंग ज्यादा हो जाएगा इसलिए नहीं बताया उसको। <clears throat> ठीक है, इस पे आते हैं हम लोग। देखो मैं अर्थमेटिक में कोई भी मेथड शॉर्टेस्ट कभी भी नहीं होता, कोई भी मेथड डिजिट के अकॉर्डिंग, डिजिट के अकॉर्डिंग खाली मेथड का चयन किया जाता है। एलिगेशन तब शॉर्टेस्ट होता है, हमेशा एक चीज नोट करना साथियों, ये बात आज नोट कर लो, अभी बता दे रहे हैं, आगे से हमेशा ध्यान रखना। एलिगेशन मेथड शॉर्टेस्ट तभी होगा जब आपको तीनों कमोडिटी पता हो, तीनों चीज आपको पता हो और आपको यहाँ पे नंबर्स का रेशियो मिले, जैसे 2 रेशियो 3, 5 रेशियो 4, ये एग्जैक्ट मिल जाए तभी एलिगेशन शॉर्टेस्ट होगा। इन तीनों जगह में से कोई भी एक जगह पे अगर वेरिएबल होगा तो उसका अल्टरनेटिव मेथड वो शॉर्टेस्ट होगा, ये हमेशा ध्यान रखना, ठीक है जी। आइए फिलहाल इस सवाल पे आपसे कहा जा रहा है कि एक शॉपकीपर है जो कि 30% डिस्काउंट पे एक पंखे को बेचता है, ठीक है जी। Uh, if the mark price 20% above the cost price, अच्छा मार्क प्राइस 20% अबव द कॉस्ट प्राइस, यानी कि अगर कॉस्ट प्राइस हमारी 100 रुपए है तो मार्क प्राइस 20% अबव यानी 120 होगी और 30% के डिस्काउंट पे बेच रहा है। यहाँ पे ऐसा लिख देते हैं एक बार <clears throat> कि मार्क प्राइस कॉस्ट प्राइस से 20% ज्यादा है और ये हमें 30% के डिस्काउंट पे बेची जा रही है सामान, तो 70% पे बेचा जाएगा, यानी 84 रुपए में बेचा जाएगा। तो सवाल यह है कि, अ, the the fan was sold 420, then find cost price. Fan जो है वो 420 रुपए में बेचा गया, तो 420 का मतलब ये हो गया 420 रुपए, 84 यूनिट इतने के बराबर, तो एक यूनिट कितना दिख रहा है, 5 रुपए दिख रहा है क्या आपको? पांच चौक बीस, पांच अठे चालीस, दो, ठीक है। तो कॉस्ट प्राइस कितनी आ जाएगी, 500 रुपए, है ना, ऑप्शन नंबर 2, डन। अगला क्वेश्चन, अच्छा कर रहे हो आप लोग, इसमें कोई दो राय नहीं, बहुत अच्छा कर रहे हैं आप लोग, बस ये रफ्तार मेंटेन करने की जरूरत है। हम्म, <clears throat> तो क्या बोला जा रहा है यहाँ पे? कल एक बात, हाँ आज वो सेशन नहीं हो पाया जो अपना तीन बजे होता है, है ना, कि वो थोड़ा सा एक, एक अर्जेंट टास्क आ गया था और इस वजह से सेशन नहीं हो पाया तीन बजे वाला, जिसमें आज हम लोग डीआई करने वाले थे। तो ध्यान रहे कल तीन बजे, ठीक है, कल तीन बजे टॉप 25 डेटा इंटरप्रिटेशन करने वाले हैं, ठीक है। तो कल तीन बजे यूट्यूब चैनल पे फ्री क्लास है, तो ये तीन बजे होने वाला है, ध्यान रखिएगा। आगे सवाल पे बढ़ते हैं। कहा जा रहा है कि speed of boat and stream, the sum of the speed of boat and stream in down stream and up stream 56। ये क्या लिखा है यार, इसकी लाइन कुछ अजीब टाइप में नहीं लग रही। ये डाउन स्ट्रीम अप स्ट्रीम का सम दे रहा है, किसी, किसी और चीज का सम दे रहा है, ये फालतू में लिखा है। मान लीजिए, चलो मान के चलते हैं कि डाउन स्ट्रीम और अप स्ट्रीम का सम दिया है, तो डाउन स्ट्रीम और अप स्ट्रीम का सम आप सबको पता है क्या होता है भाई, u प्लस we और u माइनस we अगर हम जोड़ेंगे, नाव की चाल, मतलब ये हो गया डाउन स्ट्रीम, ये हो गया अप स्ट्रीम, अगर जोड़ेंगे तो ये वैल्यू हमारी 56 के बराबर है। तो यहाँ पे u और u जुड़ जाएगा, v और v कैंसिल हो जाएगा, तो 2u की वैल्यू छप्पन, तो यहाँ से u की वैल्यू 28 किलोमीटर प्रति घंटे आ जाएगी, यानी शांत जल में नाव की चाल पता चल चुकी है ये। फिर सवाल ये है कि time taken by boat in up stream 45 minute, whereas in down stream is 30 minute. Difference between distance travelled in upstream downstream if the speed of stream is 4 kilometre per hour. कुछ अजीब टाइप में सवाल नहीं लग रहा आपको? सब कुछ करेक्ट है भाई। अगर स्पीड ऑफ स्ट्रीम भी आपको दे रखी है 4 किलोमीटर प्रति घंटे, ठीक है, धारा की चाल भी आपको दे रखी है 4 किलोमीटर प्रति घंटे, ऐसा आपको दिया गया। अब आपसे कहा जा रहा है कि time taken by boat up stream 45 minute. चलो एक काम करते हैं, हम ये देखते हैं कि अप स्ट्रीम में कितनी दूरी चली जाएगी, ठीक है। 45 मिनट बोला गया, तो 45 मिनट को अगर हम घंटों में कन्वर्ट करेंगे तो 60 से डिवाइड करना पड़ेगा, तो इतने घंटे में अप स्ट्रीम में कह रहे हैं ना, तो घटा दो, 28 में 4 घटाओगे वैल्यू कितनी आएगी 24। कितनी डिस्टेंस आ जाएगी भाई यहाँ पे चेक कर लो। <clears throat> तो 15 से कैंसिल किया, 15 गुणे तीन पैंतालीस, पंद्रह चौके साठ, चौबीस बटे चार छह, छह गुणे तीन कितना आएगा 18 किलोमीटर। तो अगर 45 मिनट में अप स्ट्रीम में चली गई दूरी देखें तो इतनी आती है, और डाउन स्ट्रीम में अगर हम चेक करें तो बोला गया 30 मिनट, 30 मिनट को घंटों में कन्वर्ट करेंगे 60 से डिवाइड करके, और ये वैल्यू कितनी है 28 और 4 मिलकर के 32, तो ये तो एक बटे दो, यानी यहाँ पे जवाब कितना आ गया 16 किलोमीटर के बराबर, ठीक है। आपसे क्या कहा जा रहा है डिफरेंस बताएं, तो 18 और 16 का डिफरेंस 2 किलोमीटर, सही है, ठीक है जी, 2 किलोमीटर बिल्कुल सही जवाब, हाँ जी 2 किलोमीटर इस क्वेश्चन का सही जवाब है। लेकिन लैंग्वेज बहुत अजीब सी इसने फ्रेम की है, हाँ लैंग्वेज क्लियर नहीं। ऊपर में हम आपको बताएं <clears throat> कौन सी लाइन कंफ्यूजिंग है यहाँ पे, ये जबरदस्ती का लिखा गया sum of speed of boat and stream, ये फालतू का स्टेटमेंट है, ये कंफ्यूज कर, कर रहा है बार बार।
Sum of speed of boat and stream, ये क्या मतलब हुआ भाई? Sum of down stream and up stream आपको बोलना चाहिए ना, नहीं समझ पा रहे हो। यूजुअली सवाल की जो फ्रेमिंग होती है sum of down stream speed and up stream speed, ये छप्पन के बराबर है, है ना। खैर चलो कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं। तो लैंग्वेज बड़ी अजीब सी थी यहाँ पे, हाई कंसंट्रेशन रिक्वायर्ड। हम्म, चलो खैर मिक्सचर वाले सवाल पे आते हैं हम लोग, आराम से कर सकते हैं आप इस क्वेश्चन को। हम्म, तो क्या बोला गया दोस्तों इस क्वेश्चन में? कहा जा रहा है कि दो लिक्विड हैं इस रेशियो में, बीस लीटर लिक्विड ए, ठीक है, bottle, bottle contain two liquids of A and B in ratio ठीक है, when 20 liters of liquid A is taken out and 20 liter of liquid B poured into the bottle, the ratio of liquid A to B three ratio four. Find the quantity of liquid A in the bottle. तो यार ये तो नॉर्मल एलिगेशन उसका सवाल हो गया क्रॉस मल्टीप्लिकेशन का, है ना, कि दो टाइप के लिक्विड हैं ए और बी, है ना, और इसमें रेशियो बताया गया फोर रेशियो फाइव शुरुआत में, बाद में रेशियो हो गया हमारा थ्री रेशियो फोर, और ये रेशियो कब हुआ इसके लिए भी बोला गया कि बीस लीटर लिक्विड ए को निकाला गया, बीस लीटर लिक्विड ए निकाला गया, और उसके बाद फिर बोला गया twenty litre of liquid B poured, ठीक है, बीस लीटर लिक्विड बी मिलाया गया। अब यहाँ पे आप क्रॉस मल्टीप्लिकेशन लगा दो, सिंपली आप क्या करेंगे, चार गुणे चार सोलह माइनस पांच गुणे तीन कितना पंद्रह, सोलह माइनस पंद्रह की जो वैल्यू आएगी वो कितने के बराबर आएगी, पहले तीन गुणे बीस साठ माइनस और फिर चार गुणे माइनस बीस माइनस का अस्सी, तो यहाँ पे एक यूनिट की वैल्यू हो गई एक सौ चालीस लीटर के बराबर। एक यूनिट की वैल्यू एक सौ चालीस लीटर। आपसे ए के बारे में पूछा गया ना, तो ए की मात्रा शुरुआत में कितनी थी, आपने कहा चार, तो चार मल्टीप्लाइड बाई एक सौ चालीस, जवाब आ गया पांच सौ साठ लीटर इस सवाल का जवाब। ठीक है जी, पांच सौ साठ बिल्कुल करेक्ट आंसर रहा। बहुत ही नॉर्मल क्वेश्चन। अगले पे मूव करते हैं हम लोग। अर्थमेटिक जरूर देखा करो, हम फिर से कह रहे हैं अर्थमेटिक जरूर देखा करें आप सब लोग। क्यों? क्योंकि जितने ज्यादा अर्थमेटिक आपके आंख के आगे से गुजरेंगे, भले सवाल सॉल्व हो ना हो, लेकिन जितने क्वेश्चन आंख के आगे से गुजरेंगे ध्यान रखिएगा, उतना ज्यादा अच्छे कॉन्फिडेंस के साथ आप एग्जाम में अटैक कर पाओगे अर्थमेटिक को। ये लाइन याद रखना आप लोग। आप अर्थमेटिक ना पढ़ करके ही गलती करते हो सबसे ज्यादा, मतलब उन बच्चों के साथ हमेशा ये प्रॉब्लम होती है <clears throat> जो अर्थमेटिक स्किप करते हैं पढ़ते टाइम।
ए और बी की प्रेजेंट एज का सम 48 दिया गया, ए और बी की आ, बोला गया ratio of the ages of A and B 15 years ago इतना था, ठीक है जी। Find the ratio of age A and B nine years after nine years. मुझे इतना बताओ, प्रेजेंट एज का सम दिया है 48 और रेशियो दिया है 15 साल पहले का। आप मुझे सम ही बता दो कब, 15 साल पहले का। मुझे इतना बताओ, आज इनका योगफल 48 है, 15 साल पहले दोनों की एज में 15-15 की कमी होगी ना भाई, यानी आप कह सकते हो 48 में अगर हम 30 घटाएंगे तो आप ये कह सकते हो ए की एज 15 साल पहले है भाई, आप ऐसे बोल सकते हो कि ए की एज 15 साल पहले रेशियो बी की एज 15 साल पहले, ये हमारे सामने बोला गया है आ, कितना भाई टू रेशियो वन, और जो इनका टोटल नंबर आया है वो आया है 48 में आप 30 घटाओ कितना आता है 18, यानी ये जो 18 लिखा गया है 18 साल, हमें इसी को ब्रेक करना है किसमें, इन दो रेशियो में। तो कितनी कितनी आ जाएगी वैल्यू, तो आप कहोगे तीन की वैल्यू 18, एक की वैल्यू 6, यानी 12, और इधर आ गया 6, तो 12 साल और 6 साल, ये 15 साल पहले की उम्र हो गई दोनों की। ए और कहा गया ratio of the ages of A and B after nine years, तो आप मुझे सबसे पहले साथियों ए और बी की प्रेजेंट एज बता दें। ए की एज कितनी होगी, 12 में 15 जोड़ोगे, 12 प्लस 15 कितना आएगा, 27 के बराबर, ठीक है। आप बी की प्रेजेंट एज बता दें, आप कितना दिखा है 6, 6 में 15 जोड़ोगे कितना आएगा 21 के बराबर। कहा गया रेशियो बताओ ए की एज कितना नौ साल के बाद, ए की एज 9 साल के बाद और बी की एज 9 साल के बाद, इनका रेशियो बताना है। 27 और 9 मिलकर के 36 होगा, 21 और 9 मिलकर के 30 होगा। इनका रेशियो पांच छह से कैंसिल करोगे, छह गुणे छह छत्तीस, छह पंचे तीस, six ratio five, option number B correct answer. हाँ बेटा बिल्कुल सागर, 24 भी डायरेक्ट कर सकते हैं, लेकिन अब सबके लिए नहीं होता ना वो। अभी हम डायरेक्ट 24 कर दें, कोई कह दे मतलब क्यों किया 24, तो हम क्या जवाब देंगे। इससे बढ़िया क्या है कि पहले प्रेजेंट में आने के बाद नौ आगे बढ़ जाओ, है ना। मास्टर की मजबूरी आप नहीं समझ सकते, है ना। मास्टर की मजबूरी भी होती है कुछ, <clears throat> कितना डायरेक्ट करें बच्चों के सामने, ये ज्यादा मजबूरी होती है। चलिए भाई बहुत जबरदस्त। नहीं नहीं ऐसा मतलब <clears throat> अब क्या है कि ज्यादा यूट्यूब पे जवाब नहीं दे पाते बच्चों को, जैसे दक्ष में जवाब अच्छा खासा देते हैं, जवाब में बच, हाँ दक्ष में बच्चों को बढ़िया जवाब दे देते हैं। कैसे कि जैसे बड़ी छोटी छोटी बातें बच्चे कभी कभी पूछते हैं ना, क्योंकि दक्ष ज्वाइन करते हैं, ऐसे बहुत सारे बच्चे होते हैं जो बिल्कुल फ्रेशर होते हैं, तो उनका बड़ा मासूम सा सवाल होता है कि गुरुजी ये नौ कहाँ से आया।
है ना। गुरुजी ये पांच कहां से आया, ऐसे सवाल पूछते हैं ना। जैसे अभी से हम डायरेक्ट चौबीस लिख दिए होते तो सवाल मैच कराते हैं, अच्छा पंद्रह लिखा था, नौ पंद्रह था उधर और इधर नौ था तो नौ जोड़ना चाहिए, चौबीस कैसे जोड़ दिए, तो गुरुजी चौबीस कहाँ से आया, ऐसे सवाल पूछते हैं। तो वहां उनको बढ़िया जवाब मिलता है। गुरुजी पीडीएफ कहाँ मिलेगी, गुरुजी पीडीएफ कहाँ मिलेगी, तो उनको बताते हैं कि पीडीएफ जो है आपका जो घर है, है ना, आपका घर जिस जिले में है उसी घर के उसी जिले में आप घंटा घर पहुंचेंगे तो घंटा घर से क्या है कि दो रोड निकलती है, एक बस अड्डे की साइड जाती है, दूसरी जेल रोड जाती है। तो जेल रोड पे जैसे आगे बढ़ेंगे वहीं पप्पू पंचर की दुकान है, एक पप्पू पंचर के बगल में भजन हलवाई बैठता है, भजन हलवाई के बगल में विश्वकर्मा बुक स्टोर है। उस विश्वकर्मा बुक स्टोर पे जाओगे वहां नहीं मिलेगी, उससे पूछोगे वो बताएगा कि बगल में वर्मा मेडिकल स्टोर है, वहां पे पीडीएफ मिलती है। हाँ, तो ऐसा मतलब होता है कई बार। खैर आगे बढ़ते हैं। इस सवाल पे कहा जा रहा है breadth of a rectangle side of square, sum of the breadth of rectangle and side of square साठ है, यानी कि साइड ऑफ स्क्वायर को ए मान लिया, ब्रेड्थ ऑफ रेक्टेंगल ये मान लिया, साठ हो गई वैल्यू। फिर कहा गया पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल चौरासी है और डायगोनल ऑफ स्क्वायर चालीस रूट टू है। तो यहीं से आपको भुजा मिल गई, क्योंकि आपको पता है एक स्क्वायर की डायगोनल जो होती है वो साइड रूट टू होती है, जिसकी वैल्यू सवाल ने चालीस रूट टू बताई है। तो यहां से आप कह सकते हैं कि वर्ग की जो भुजा होगी वो चालीस हो जाएगी। तो अगर वर्ग की भुजा साथियों चालीस हो गई तो इसका मतलब क्या हुआ कि आयत की चौड़ाई मिल गई आपको, है ना। आयत की चौड़ाई कितनी मिल गई, आपने कहा बीस के बराबर गुरुजी, आयत की चौड़ाई बीस हो गई। अच्छा पेरीमीटर कितना दिया गया साथियों, चौरासी दिया गया। तो पेरीमीटर क्या होता है, two L plus B, two L plus B, L plus B की वैल्यू बीस निकाल दिया आपने, बराबर बोला सवाल ने चौरासी। तो एल प्लस एल प्लस बीस की वैल्यू कितना, दो से डिवाइड करेंगे बयालीस आएगा, तो एल की वैल्यू कितनी, बाईस आ गई। तो लंबाई भी मिल गई भैया, चौड़ाई भी मिल गई। कहा जरा एरिया ऑफ रेक्टेंगल बताएं, एल इंटू बी, बाईस दूना कितना होता है, चवालीस होता है। चवालीस कहाँ दिखा, ऑप्शन ए पे दिख गया, खत्म कहानी। अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं। <clears throat> क्या गुरुजी कोई शॉर्टकट नहीं फिर? सर आप सीरीज देखते हो, सीरियल देखते हो क्या? तुम क्या हमको मतलब आ, मंगल ग्रह से आया हुआ प्राणी समझते हो? हम्म, नहीं नहीं, अंदर से क्या लगता है कि हम किसी मतलब अलग टाइप में, किसी अलग ग्रह से आए हैं क्या? नहीं भाई, हम भी यही पाए जाते हैं। तो कहा जा रहा है कि अर्पिता ने अपनी सेविंग को पंद्रह परसेंट इन्वेस्टेड टू स्कीम्स, है ना, पंद्रह परसेंट पच्चीस परसेंट कंपाउंड इंटरेस्ट सात रेशियो पांच दो साल के लिए। अर्पिता गॉट टोटल इंटरेस्ट पांच सौ सात, है ना, from both the schemes. Find the total amount invested by Arpita.
ओके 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 ओके, ठीक है। पंद्रह परसेंट के हिसाब से दो साल की कंपाउंड इंटरेस्ट कितनी हो जाएगी? पंद्रह परसेंट के हिसाब से दो साल की, देखो two R plus R square upon hundred percent होता है, सब लोग जानते हो। Two R square, two R plus R square upon hundred percent, ये होती है दो साल की कंपाउंड इंटरेस्ट। पंद्रह परसेंट के हिसाब से कंपाउंड इंटरेस्ट कितनी आएगी? बत्तीस दशमलव दो पांच परसेंट। और पच्चीस परसेंट के हिसाब से दो साल की कंपाउंड इंटरेस्ट आएगी पच्चीस दूना पचास यानी छप्पन दशमलव दो पांच परसेंट। ठीक है, मैंने मान लिया कि जो प्रिंसिपल जमा किया जा रहा है सात रेशियो पांच दिया गया, प्रिंसिपल हम सात सौ और पांच सौ मान लेते हैं अपने हिसाब से, तो सात सौ का बत्तीस दशमलव दो पांच परसेंट निकालेंगे। सात सौ का दोस्तों कंपाउंड इंटरेस्ट जोड़ रहे हैं भाई, तो बत्तीस दशमलव दो पांच परसेंट निकालेंगे और इधर हम निकालेंगे छप्पन दशमलव दो पांच परसेंट। ठीक है, ये वैल्यू जो निकल के आएगी साथियों, परसेंटेज से डबल जीरो कैंसिल हुआ, सात से मल्टीप्लाई करो, पच्चीस गुणे सात एक सौ पचहत्तर होता है, एक कैरी आएगा, सात दूनी चौदह और एक मिल करके होता है पंद्रह के बराबर एक कैरी, सात गुणे तीन इक्कीस और एक मिल करके बाईस, इतने रुपए इंटरेस्ट मिलेगी। आगे यहाँ पे चेक करेंगे हम लोग, तो पांच से मल्टीप्लाई करोगे पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस होता है, एक कैरी आएगी, पांच छंग तीस और एक मिलकर के इकतीस, तीन कैरी, पांच पचम पच्चीस और तीन मिलकर के अट्ठाईस होता है। अब इनको जब ऐड करेंगे तो टोटल जो हमारी इंटरेस्ट निकल के आएगी जरा वो चेक कर लेते हैं। जब इनको हम टोटल ऐड करेंगे तो इंटरेस्ट कितनी आएगी, देखो पचहत्तर पच्चीस सौ, जीरो डबल गायब, पांच एक और छह मिलके पांच एक छह और एक मिलके सात हुआ, अट्ठाईस और बाईस जोड़ोगे वैल्यू पांच सौ आएगी। तो जो टोटल इंटरेस्ट मिली वो पांच सौ सात रुपए मिल गई। और क्वेश्चन ने भी बताया कि जो टोटल इंटरेस्ट मिल रही है वो पांच सौ सात ही मिल रही है, यानी इस पांच सौ सात यूनिट की वैल्यू पांच सौ सात रुपए के बराबर, तो एक यूनिट की वैल्यू एक रुपए के बराबर। आपसे पूछा गया बताइए टोटल कितना उसने, find total amount invested by Arpita, तो टोटल जो उसने इन्वेस्ट किया है देख लो ध्यान से, सात सौ और पांच सौ इन्वेस्ट किया है, तो टोटल मिला के हो गया कितना भाई, बारह सौ रुपए। बारह सौ आपको ऑप्शन नंबर ई में दिख रहा है, इस सवाल का करेक्ट आंसर रहा। ठीक है भाई, हो गया आसानी से। आप बताओ, मतलब मेथड आसान लगा आपको? मेथड आसान लगा, बहुत जबरदस्त। अगले क्वेश्चन पे आते हैं भाई, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी। <clears throat> आदत डालो थोड़ा लंबी लंबी क्लासेस का, अभी बहुत मैराथन चलने वाली है आपकी छह तारीख के, पांच तारीख के पहले पहले। कल भी मैंने एक घंटे चालीस मिनट का तकरीबन सेशन किया था, उसके पहले तीन घंटे का सेशन किया था, है ना। तो अभी आदत डाल लो, आज भी दो घंटे के नीचे सेशन नहीं होगा। बस कोशिश यही है कि आप ज्यादा से ज्यादा अपनी मैथ की दुनिया में कनेक्ट रहें, ये ना हो कि एग्जाम का प्रेशर ज्यादा आपको नेगेटिव बना दे। मेरे साथ जुड़े रहो, हंसी मजाक मौज मस्ती हम लोग करते रहेंगे, पढ़ाई भी करते रहेंगे। ठीक है जी।
चलो तो क्या बोला गया कि भाई length of two train, two super fast train 1305 है, sum of the length of two super fast train 1305। अच्छा जी, first train running at the speed of 72 यानी कि 20 मीटर पर सेकंड हो गया, and cross the second train इतना, both running in opposite direction, find the speed of second train. जय हो। चलो जी चेक करते हैं। <clears throat> अब एक बात बताओ, दूसरी वाले ट्रेन की स्पीड तो पता नहीं है, तो हम एक काम करते हैं ना, पहले इसकी स्पीड बताओ, ये 72 लिखा है ना, इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करेंगे तो कितना आएगी वैल्यू, पांच बटे अट्ठारह से मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना आएगा, आप कहोगे 20 मीटर पर सेकंड, ठीक है, 20 मीटर पर सेकंड। और कौन से डायरेक्शन में क्रॉस की है पहले ये देख लो, तो बोला गया अपोजिट डायरेक्शन में, है ना, अपोजिट डायरेक्शन में क्रॉस कर रही है। तो देखो होगा क्या, स्पीड इक्वल टू होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम, बोलो हाँ या ना, स्पीड इक्वल टू होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। डिस्टेंस के नाम पे क्या होगा, दो, दोनों ट्रेन की लंबाइयों का योगफल कितना आ गया भाई, हम यहाँ पे डिस्टेंस के नाम पे लिख देते हैं 1305, टाइम के नाम पे कितना लिखेंगे 45 सेकंड, और स्पीड के नाम पे क्या लिखेंगे, अपोजिट डायरेक्शन है तो दोनों ट्रेन की स्पीड का सम, एक की स्पीड है 20, दूसरे की स्पीड कितनी है एस, बराबर इतना। भाई सिंप्लीफाई कर लो फटाक से, अगर हम 45 से मान लीजिए या फिर 9 से पहले कैंसिल करते हैं या 5 से ही कैंसिल करो तो यहाँ पे नंबर 9 आएगा, 5 से कैंसिल करेंगे 26 और यहाँ पे 1 आएगा, 9 से कैंसिल करोगे तो 9 दूनी 18, 9 गुणे 9 81, तो यानी दूसरे वाले की जो स्पीड आई वो आ गई 9 मीटर पर सेकंड के बराबर, 9 मीटर पर सेकंड। अगर आप इसको किलोमीटर प्रति घंटे में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आप लिखेंगे 9 मल्टीप्लाइड बाई अठारह बटे पांच, यानी आप इसको लिखेंगे 9 मल्टीप्लाइड बाई तीन दशमलव छह, और 9 से मल्टीप्लाई करोगे 9 गुणे छह चौवन, नौ तिया सत्ताईस और 5 मिलकर के बत्तीस, तो 32.4 किलोमीटर प्रति घंटे, 32.4 kilometre per hour. Option number 1 correct answer रहा। ऑप्शन 1 सबका आया। अब और कितने क्वेश्चन हैं, इतने में घबरा गए आप, हैं, इतने में घबरा गए। क्वेश्चन नंबर 51, कुछ लोग का आंसर कितना जल्दी आ रहा है, 51 तो आया ही नहीं। लो जी 51 पे आते हैं, लेकिन यार देखो लाइक वाइक भी करते चले आप लोग सेशन को, इतना आपसे उम्मीद जरूर करेंगे साथियों। ये आपका एक डेटा सफिशिएंसी का सवाल है, एसबीआई धप्पा मारता है इसलिए तैयार रहो, कुछ भी आ सकता है, ठीक है जी। भले ही इसके इस टाइप के सवाल आने के चांसेस 10 से 15% हैं, लेकिन उस 10-15% का भी हम लूप होल क्यों छोड़े, इसलिए आप डेटा सफिशिएंसी भी कर लो, ठीक है। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है।
इस सवाल को तो सॉल्व करने की जरूरत नहीं, आप डायरेक्ट बता सकते हैं इसका आंसर। ओनली स्टेटमेंट टू, बिल्कुल सही बात, <clears throat> ओनली टू भाई, है ना। ओनली टू क्यों? क्योंकि अगर आप ये देखें, <clears throat> हमें पहले आपको ये बताना है कि भाई बताइए, आ, तीन लोग हैं पी क्यू आर, आपको बताना है कि क्यू काम के साठ परसेंट हिस्से को कितने टाइम में खत्म करेगा, यानी आपको, आपको ये बताना है क्यू की एफिशिएंसी निकालनी है। अगर हम पहले स्टेटमेंट पे फोकस करें, पी और क्यू कंबाइंड दिया गया, उसके इतने दिन में खत्म कर सकते हैं, क्यू और आर कंबाइंड दिया गया, तो अगर आपको P प्लस क्यू की एफिशिएंसी पता हो, Q प्लस आर की एफिशिएंसी पता हो, तो क्या सिर्फ Q की एफिशिएंसी बता सकते हैं? नहीं बता सकते, स्टेटमेंट वन गलत होगा। फिर आगे हमें P और R एक साथ दिया गया कि P और R एक साथ काम को इतने टाइम में खत्म कर सकते हैं। फिर P Q R एक साथ दिया गया, P Q R एक साथ दिया गया। अब आप ये बताओ, अगर P, P प्लस आर पता हो, P Q प्लस आर पता हो, तो क्या P प्लस Q प्लस आर में P प्लस आर घटा देंगे तो Q अकेले की एफिशिएंसी मिल जाएगी? बिल्कुल मिल जाएगी, है ना, Q अकेले की एफिशिएंसी मिल जाएगी, इसलिए स्टेटमेंट टू हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे आते हैं साथियों, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू। <clears throat> चलो जी, बहुत जबरदस्त। <clears throat> ठीक है, दो अलग अलग आइटम की सेलिंग प्राइस दी है, है ना, पेन ड्राइव, ठीक है जी, मान लीजिए आर्टिकल ए है, हार्ड डिस्क मान लीजिए आर्टिकल बी है। तो हमें क्या है कि सेलिंग प्राइस ऑफ ए और सेलिंग प्राइस ऑफ बी पता है। अब स्टेटमेंट वन ये है कि शॉपकीपर अलाउज इतना इतना डिस्काउंट इन दोनों पे, आपको ये बता दिया गया डिस्काउंट ए पे पता है, डिस्काउंट बी पता है, यानी इससे हमें क्या पता है, डिस्काउंट, देखो डिस्काउंट की हेल्प से हमें मार्क प्राइस और सेलिंग प्राइस का रिलेशन मिलता है। हमें सेलिंग प्राइस ऑलरेडी पता है तो मार्क प्राइस भी पता हो जाएगी, और उसके बाद <clears throat> सिर्फ मार्क प्राइस ही पता होगी इससे, है ना। हम सिर्फ स्टेटमेंट वन के हिसाब से हेल्प से सिर्फ मार्क प्राइस निकाल सकते हैं। आगे दिया गया मार्क प्राइस और कॉस्ट प्राइस का रेशियो, इन दोनों के लिए वो दिया गया है, मार्क प्राइस और कॉस्ट प्राइस का रेशियो, मार्क प्राइस और कॉस्ट प्राइस का रेशियो दिया गया, यानी कि मार्क प्राइस और कॉस्ट प्राइस का मतलब, अच्छा ऊपर स्टेटमेंट में तो सेलिंग प्राइस दिया गया, मार्क प्राइस कॉस्ट प्राइस क्या स्टेटमेंट टू से हमें ना तो मार्क प्राइस पता है ना तो कॉस्ट प्राइस पता है, और ना ही सेकंड स्टेटमेंट में हमें डिस्काउंट दिया गया। इसका मतलब क्या हुआ, दोनों को मिलाएंगे तब जाके आंसर आएगा। इसका मतलब क्या होगा, बोथ टुगेदर, क्या हुआ दोस्तों, बोथ टुगेदर, टुगेदर है ना, क्योंकि देखो पहले स्टेटमेंट से हमें मार्क प्राइस मिल जाएगी, हमें सेलिंग प्राइस ऑलरेडी दी गई है। पहले स्टेटमेंट में चूंकि डिस्काउंट दिया है तो इसके हेल्प से क्या मिल जाएगी, मार्क प्राइस मिल जाएगी, क्योंकि आपको पता है डिस्काउंट जो है वो हमें मार्क प्राइस और सेलिंग प्राइस में रिलेशन देता है। भाई दस परसेंट का डिस्काउंट बोलेंगे तो मतलब दस रुपए मार्क प्राइस तो नौ रुपए सेलिंग प्राइस, टेन रेशियो नाइन बन जाएगा। तो हमें पहले स्टेटमेंट से तो मार्क प्राइस और सेलिंग प्राइस के रिलेशन के बिहाफ पे चूंकि डिस्काउंट दिया गया तो हमें वहां से क्या मिलेगी, मार्क प्राइस मिलेगी, क्योंकि सेलिंग प्राइस ऑलरेडी दे रखी है तो मार्क प्राइस मिल जाएगी। और सेकंड स्टेटमेंट पे जब आएंगे तो हमें मार्क प्राइस और कॉस्ट प्राइस का रिलेशन दिया है, तो चूंकि हम मार्क प्राइस ऑलरेडी निकाल चुके हैं पहले स्टेटमेंट में, तो सेकंड स्टेटमेंट की हेल्प से हम कॉस्ट प्राइस भी निकाल लेंगे। क्लियर इतना? तो ये भी हमारा डन रहा, ठीक है। अब चूंकि हम कल भी क्यू वन क्यू टू कर चुके थे, तो अब ये तीन क्वेश्चन हम आपको क्यू वन क्यू टू को है ना होमवर्क दे रहे हैं दोस्तों, इसका आंसर जरूर करिएगा। देखो सवाल बेहद नॉर्मल है, आप खुद देख सकते हैं, चाहे तो आप इसको ओरली भी सॉल्व कर सकते हैं। Time taken by boat एक सौ साठ किलोमीटर स्टिल वाटर में पूछा गया, ठीक है भाई, स्टिल वाटर और करंट की स्पीड का रेशियो दिया गया है। अच्छा ये भी डीएस ही है, माफ करिएगा साथियों, डीएस है, इसको भी आराम से निकाल सकते हैं। दो सवाल क्यू वन क्यू टू के हैं, इसको सॉल्व कर लेना, ठीक है। क्वांटिटी वन क्वांटिटी टू, और ये हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव। और यहाँ पे कहानी कंप्लीट होती है आपकी आज के सेशन की। एक घंटे पैंतालीस मिनट हो चुके हैं। कैसा लगा सेशन कमेंट बॉक्स में एक बार जरूर बता दीजिएगा। बाकी जिनकी भी अर्थमेटिक, जिनकी भी डीआई या सबसे सरल शब्दों में जिनकी मैथ कमजोर है, उनके लिए एक आपका ब्रह्मास्त्र, उनका एक रामबाण कह सकते हैं। पचास घंटे से ज्यादा हम पढ़ने वाले हैं कैलकुलेशन और सीरीज और एल्जेब्रा और नंबर सिस्टम। सौ घंटे से ज्यादा हम सिर्फ अर्थमेटिक पढ़ने वाले हैं। आपके एल्जेब्रा नंबर सिस्टम में हम एपी, जीपी, एचपी, एलसीएम, एचसीएफ सब कुछ पढ़ने वाले हैं और अर्थमेटिक में हम ज्योमेट्री वगैरह भी पढ़ने वाले हैं, क्योंकि दौर बदल रहा है, ध्यान रखिएगा। अठहत्तर घंटे सिर्फ हम डीआई पढ़ने वाले हैं। ये सब अपने आप में एक बैच होते हैं, है ना। आप सत्तर घंटे में कंप्लीट बैच फाउंडेशन कर ले जाते हो, लेकिन अठहत्तर घंटे यहाँ सिर्फ डीआई करने वाले हैं। कंप्लीट दक्ष प्रीमियम, प्रीमियम देखोगे तो दो सौ तैंतीस घंटे में, प्लस जो एक्स्ट्रा क्लासेस हर एक लगेंगी दो सौ तैंतीस और इनको जोड़ करके दो सौ तैंतीस और मान लो, क्योंकि हर क्लास के बाद तो डाउट सेशन भी है। तो मतलब एक ही है कि एक आखिरी फाउंडेशन मान के चलो इसको, ठीक है। बाकी आप सबको पता है साल खत्म हो रहा है, तो साल के खत्म होने पे <clears throat> डिस्काउंट भी भारी भरकम डिस्काउंट आपको दिया जा रहा है। और भारी भरकम डिस्काउंट में यही है कि डबल वैलिडिटी तो लाइव है ही है, बाकी डिस्काउंट भी मिनिमम प्राइस चल रहा है साल का मिनिमम प्राइस आपके Bank Maha Pack के लिए। तो जिनको भी सब्सक्रिप्शन लेना हो वाई वन सेवन नाइन में रेफरल कोड है, इसको लगा सकते हैं। बाकी बुक्स वगैरह पे भी डिस्काउंट है दोस्तों, बुक्स के लिए, बुक्स के लिए आप कोड इस्तेमाल कर, देखो नॉर्मल कोई बैच वगैरह एनरोल करो तो वाई वन सेवन नाइन, बाकी बुक्स वगैरह पे जो लेना चाह रहे हैं वाई वन सेवन नाइन एस, ये कोड हो जाएगा, ठीक है। चलिए थैंक यू सो मच दोस्तों, क्लास कैसी लगी जरूर बताइएगा। गुड नाइट, टेक केयर, ख्याल रखें अपना, अपनों का, अपना ख्याल जरूर बहुत ज्यादा रखना। ठंड का टाइम है भाई, कल तो टेम्परेचर दस था। इंस्टाग्राम पे जो बच्चे मुझसे जुड़े हुए हैं उनको मैंने तो स्टोरी भी डाल दी थी इंस्टाग्राम पे, रात में मैंने चेक किया भैया दस डिग्री से टेम्परेचर चल रहा था।
ठीक है, चलिए thank you so much, good night दोस्तों। हाँ, दक्ष Bank Maha Pack का पार्ट।